हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class 10 SST का Geography बुक से chapter number 7 lifelines of national economy. ठीक है, यहाँ पे एक वर्ड है Lifelines. Lifelines का मतलब क्या होता है? जीवन रेखा, मतलब इसके बिना कोई चीज़ चलेगा नहीं। तो हमारे National Economy का कुछ Lifelines है, वो तीन Lifelines हम इस, इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। वो तीनों Lifelines क्या है? सबसे पहला है ट्रांसपोर्ट, दूसरा है Communication और तीसरा है ट्रेड। तो ट्रांसपोर्ट, Communication, ट्रेड, ये तीन Lifelines के बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे डिटेल में। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक बेसिक इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। लिखा है कि हम अपने डेली लाइफ में कई सारे मटेरियल्स यानी गुड्स और सर्विसेज का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो इनमें से कई सारे गुड्स एंड सर्विसेज ऐसे होते हैं जो हमारे आसपास यानी इमीडिएट सराउंडिंग्स में मिल जाते हैं। ठीक है, और कई सारे गुड्स एंड सर्विसेज ऐसे भी होते हैं जो हमारे आसपास नहीं मिलते हैं, हमें किसी दूसरे जगह से यानी अदर प्लेस से मंगवाना पड़ता है। ठीक है, अब यहाँ पे हमें दो वर्ड समझना होगा, एक है डिमांड लोकेशन और दूसरा है सप्लाई लोकेशन। तो ऐसा जगह जहाँ पे हमें वो सामान चाहिए उस जगह को बोलते हैं डिमांड लोकेशन, और ऐसा जगह जहाँ पे, जहाँ से वो सामान डिमांड लोकेशन पे पहुँचता है इस जगह को क्या बोलते हैं? सप्लाई लोकेशन। ठीक है, तो हमें क्या करना पड़ेगा यहाँ पे, हमें सप्लाई लोकेशन से डिमांड लोकेशन तक गुड्स एंड सर्विसेज का मूवमेंट कराना पड़ेगा। ठीक है, और ये मूवमेंट कराने के लिए हमें किस चीज़ का ज़रूरत पड़ेगा? ट्रांसपोर्ट का ज़रूरत पड़ेगा। बातें गहराई को समझ रहे हैं? और ये ट्रांसपोर्ट करवाता कौन है? तो कुछ लोग, सम पीपल इसमें इंगेज्ड होते हैं जो इस मूवमेंट को करवाते हैं। ठीक है, मतलब जो ट्रांसपोर्ट करवाते हैं उन लोगों को क्या कहा जाता है? उन लोगों को ट्रेडर्स कहा जाता है। तो ट्रेडर्स का फंक्शन क्या हो गया? ट्रेडर्स ऐसे लोग होते हैं जो किसी भी प्रोडक्ट को कंज्यूमर तक पहुंचाते हैं, किसका हेल्प से? ट्रांसपोर्ट या फिर ट्रांसपोर्टेशन का हेल्प से। समझे कि नहीं समझे यहाँ तक? चलिए, तो हम यहाँ पे एक चीज़ बोल सकते हैं कि the pace of development of a country depends upon the production of goods and services as well as their movement over space. किसी भी कंट्री का जो डेवलपमेंट है वो किस स्पीड से हो रहा है वो दो चीज़ पे डिपेंड करेगा। पहला चीज़ क्या है? Production of goods and services, कितना गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हो रहा है उस कंट्री में, और दूसरा चीज़ है उस गुड्स एंड सर्विसेज का मूवमेंट कितना स्पीड से हो रहा है। तो जितना स्पीड से हम ये दोनों चीज़ करेंगे उतना ही स्पीड से कंट्री का डेवलपमेंट भी होगा। बात गहराई को समझ रहे कि नहीं समझ रहे हैं? चलिए समझ रहे हैं, आगे मूव करें। फिर यहाँ पे कंक्लूडिंग स्टेटमेंट लिखा है कि therefore efficient means of transport are prerequisite for fast development. Prerequisite मतलब प्री कंडीशन, ये आपको फुलफिल करना पड़ेगा तो ही आपको फास्ट डेवलपमेंट मिलेगा। तो अगर हमें, हम फास्ट डेवलपमेंट करना चाहते हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा? इफिशिएंट मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट लाना पड़ेगा। समझे कि नहीं समझे? अब ये लाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो येलो से हाईलाइट किया हुआ है, इसके ऊपर क्वेश्चन बनता है। आपसे पूछेंगे एग्जाम में कि efficient means of transport are prerequisites for fast development, express your views in favour of this statement. आपको बोलेंगे इस स्टेटमेंट को सपोर्ट कीजिए, तो आपको ये सारा बात लिखना पड़ेगा। समझे कि नहीं समझे? समझे। चलिए आगे मूव करते हैं। अब सवाल आता है हमारे सामने कि ये जो गुड्स एंड सर्विसेज है इसका मूवमेंट हम कहाँ से करवाएंगे। तो अर्थ में तीन चीज़ ही है, एक है लैंड, एक है वाटर और एक है एयर। तो हम इन तीनों ही चीज़ों से किसी भी गुड्स एंड सर्विसेज का मूवमेंट करवा सकते हैं, ठीक है। तो इसी के बेसिस पे जो ट्रांसपोर्ट है वो भी, उसको भी तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। एक होता है लैंड ट्रांसपोर्ट, एक होता है वाटर ट्रांसपोर्ट और एक होता है एयर ट्रांसपोर्ट। अगर हम गुड्स एंड सर्विसेज का ट्रांसपोर्ट लैंड के थ्रू कर रहे हैं तो वो कहलाएगा लैंड ट्रांसपोर्ट। उसी तरीके से वाटर ट्रांसपोर्ट है, उसी तरीके से एयर ट्रांसपोर्ट है। यहाँ पे मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट को एक चार्ट के जरिए दिखाया गया है। देखिए, एक होता है लैंड ट्रांसपोर्ट, एक होता है वाटर ट्रांसपोर्ट और एक होता है एयर ट्रांसपोर्ट, ठीक है, जैसा कि हमने यहाँ पे पढ़ा। अब इसको भी सब कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। लैंड ट्रांसपोर्ट क्या क्या होता है, तो Roadways हो गया, Railways हो गया, Pipelines हो गया, ये सब लैंड ट्रांसपोर्ट के अंदर आते हैं। फिर वाटर ट्रांसपोर्ट भी दो टाइप का होता है, एक होता है इनलैंड और एक होता है ओवरसीज़, ठीक है। इनलैंड का मतलब कंट्री का अंदर वाला इलाका में और ओवरसीज़ मतलब कंट्री का बाहर इलाका में, ठीक है। और एयर ट्रांसपोर्ट में दो आता है, डोमेस्टिक Airways और इंटरनेशनल Airways. डोमेस्टिक भी दो टाइप का, एक पब्लिक वाला और एक प्राइवेट वाला, ठीक है। सबको स्टडी करेंगे हम लोग। तो आप इस चार्ट को अच्छे से दिमाग में बैठा लीजिएगा क्योंकि इसके ऊपर भी क्वेश्चन बन जाता है। एक बार CBSE 2020 में एक क्वेश्चन पूछा गया था, देखिए, बोलेंगे complete the following table with appropriate terms in place of A and B. तो ये वही चार्ट है, बताइए ए और बी में क्या क्या होगा। तो लैंड है, Roadways, Railways और क्या होगा यहाँ पे लैंड में आता है Pipelines, ठीक है। वाटर ट्रांसपोर्ट में इनलैंड Waterways हो गया और एक कौन सा हो जाएगा, ओवरसीज Waterways, ठीक है। चलिए, अभी तक हम ट्रांसपोर्ट के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ चुके हैं। अब हम एक और कॉन्सेप्ट को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं यहाँ पे, वो है ट्रेड, ठीक है। तो काफ़ी लंबे समय से ये जो ट्रेड और ट्रांसपोर्ट है, ट्रेड मतलब समझते हैं व्यापार, ठीक है। तो काफ़ी लंबे समय से ये जो ट्रेड और ट्रांसपोर्ट है ये काफ़ी लिमिटेड स्पेस में रेस्ट्रिक्टेड था। एक छोटा सा जगह में ही ट्रेड होता था, ठीक है, यहीं पे सामान बनता था, बिक जाता था और उसी में ट्रांसपोर्ट भी होता था, यहीं से यहीं पे कोई गुड्स एंड सर्विसेज मूव करता था, ठीक है। तो ये एक लिमिटेड स्पेस में रेस्ट्रिक्टेड था, समझे। लेकिन जैसे जैसे साइंस एंड टेक्नोलॉजी में डेवलपमेंट होता गया ना, वैसे वैसे इस ट्रेड एंड ट्रांसपोर्ट का एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस भी बढ़ता चला गया, ठीक है। अब ट्रेड जो है वो काफ़ी दूर दूर तक होने लगा है, लोग भी काफ़ी दूर दूर तक ट्रांसपोर्ट का हेल्प से मूव कर रहे हैं, ठीक है, गुड्स एंड सर्विसेज का भी मूवमेंट हो रहा है। तो देयरफॉर हम बोल सकते हैं कि the world has been converted into a large village with the help of efficient and fast moving transport. Very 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 important, ठीक है। आज के डेट में ये जो पूरा वर्ल्ड है हमारा, ये एक बहुत बड़ा गांव की तरह बन चुका है, बहुत बड़ा विलेज की तरह बन चुका है। क्यों? क्योंकि आज हमारे पास ऐसा ट्रांसपोर्ट है जो काफ़ी इफिशियंट है और काफ़ी फास्ट मूविंग है। आज के टाइम में हम वर्ल्ड के एक पार्ट से दूसरे पार्ट में काफ़ी कम समय में जा सकते हैं। उसी तरीके से गुड्स एंड सर्विसेज का भी मूवमेंट काफ़ी कम समय में एक जगह से दूसरी जगह हो जाता है, ठीक है। तो यही रीज़न है कि हम क्या बोलते हैं कि ये जो वर्ल्ड है ये एक बहुत बड़ा विलेज बन चुका है, समझे। ये भी येलो से हाईलाइट किया हुआ है, मतलब ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में इसके ऊपर भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है आपसे।
आपको एक ऐसा स्टेटमेंट दे देंगे कि today the world has become a global village और बोलेंगे जस्टिफाई द स्टेटमेंट, इसको जस्टिफाई कीजिए। तो वर्ल्ड जो है वो विलेज बना है किस रीजन से? Because of efficient and fast moving transport का वजह से, ठीक है। और ये सब हो पाया है with the development of science and technology. तो ये पूरा बात आपको लिख देना है आंसर में, समझे। चलिए आगे मूव करें। तो transport has been able to achieve this with the help of equally developed communication system. अभी तक हम दो टर्म समझ चुके हैं इस चैप्टर में, एक है ट्रांसपोर्ट और दूसरा है ट्रेड। अब हम यहाँ पे एक तीसरा टर्म को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, वो तीसरा टर्म है क्या बोलिए, Communication, ठीक है। देखिए ये क्या रोल प्ले करता है उसको समझते हैं। तो ये जो हम पढ़ रहे हैं ना यहाँ पे कि ट्रांसपोर्ट काफ़ी फास्ट मूविंग हो गया है, इफिशिएंट हो गया है, तो इसके पीछे भी एक रीज़न है। क्या रीज़न है? वो हो पाया है because of equally developed communication system. अगर Communication सिस्टम नहीं रहेगा तो ट्रांसपोर्ट जो है वो इतना इफिशिएंट और फास्ट मूविंग नहीं रहेगा, ठीक है। मान लीजिए एक सामान को एक जगह से दूसरी जगह पे पहुंचाना है और इन दोनों में डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा है, तो सामान को पहुंचाने के लिए आपको कम्युनिकेट तो कम्युनिकेट तो पहले करना पड़ेगा ना, यहाँ पे बताना पड़ेगा कि कोई सामान यहाँ से वहाँ जा रहा है, ठीक है। तो ट्रांसपोर्ट तभी हो पाएगा जब क्या हो, इक्वली डेवलप्ड Communication सिस्टम हो। तो वो यहाँ पे लिखा है कि देयरफॉर ट्रांसपोर्ट हो गया और Communication हो गया और जो ट्रेड हो गया, ये तीनों ही चीज़ जो है आपस में काफ़ी कॉम्प्लीमेंट्री है, ठीक है। एक के बिना दूसरा अधूरा है। ट्रांसपोर्ट अगर आपको करना है तो आपको Communication का हेल्प लेना पड़ेगा, और Communication अगर करना है तो ट्रांसपोर्ट का हेल्प लेना पड़ेगा, ठीक है। फिर ट्रेड करना है तो ट्रांसपोर्ट का हेल्प लेना है, Communication का हेल्प लेना है, समझ रहे। तो वही यहाँ पे बोला गया कि ये तीनों ही जो कॉन्सेप्ट है, ट्रांसपोर्ट का, Communication का और जो ट्रेड का, ये तीनों क्या है, कॉम्प्लीमेंट्री है, तीनों एक दूसरे का अधूरापन पूरा करता है, ठीक है। चलिए, तो इसके ऊपर भी एक क्वेश्चन बनता है, आपसे पूछ, पूछेंगे कि how are means of transport and communication complementary to each other, कैसे कॉम्प्लीमेंट्री है, तो आप ये सब बात समझा सकते हैं, ठीक है। इसके बारे में आगे हम आगे भी पढ़ेंगे डिटेल में। चलिए फिर आगे लिखा है कि इंडिया में इतना ज़्यादा डाइवर्सिटी होने का बावजूद भी जो वर्ल्ड के दूसरे दूसरे कंट्रीज़ है और इंडिया का, इन दोनों का काफ़ी अच्छा वेल लिंक्ड है, ठीक है, काफ़ी अच्छा कनेक्शन है, ठीक है। तो ये सब हो पाया है बिकॉज ऑफ ट्रांसपोर्ट और Communication का वजह से। जो रेलवे है, Airways है, Waterways है, ये सब ट्रांसपोर्ट के कैटेगरी में आते हैं, और newspaper, radio, television, cinema, internet, ये सब Communication के कैटेगरी में आते हैं। तो यही सब कंट्रीब्यूट किए हैं to its socio economic progress in many ways. जो इंडिया इतना प्रोग्रेस कर पाया है उसके पीछे ये सब का काफ़ी बड़ा योगदान है, ठीक है। इस चैप्टर में हम यही पढ़ने वाले हैं कि कैसे ये जो मॉडर्न मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट और Communication है, ये कैसे एज अ लाइफ लाइन काम करते हैं हमारे नेशन और इकोनॉमी के लिए, ठीक है। इस चीज़ को हम समझेंगे इस चैप्टर में। और फिर लास्ट लाइन में लिखा है कि अगर हम ट्रेड करना चाहते हैं, चाहे वो लोकल लेवल पे हो या फिर नेशनल या फिर ग्लोबल लेवल पे हो, ट्रेड करने के लिए हमें क्या चाहिए, एक काफ़ी अच्छा ट्रांसपोर्ट और Communication सिस्टम चाहिए, ठीक है। इसका एक डेंस और इफिशिएंट नेटवर्क चाहिए, तो ही हम आ, लोकल, नेशनल या फिर ग्लोबल लेवल पर ट्रेड कर सकते हैं, समझे। चलिए, तो ये था ब्रीफ इंट्रोडक्शन। अब हम स्टार्ट करते हैं यहाँ से ट्रांसपोर्ट, ठीक है। ट्रांसपोर्ट में भी सबसे पहले हम लैंड ट्रांसपोर्ट पढ़ेंगे और लैंड ट्रांसपोर्ट में सबसे पहले Roadways को स्टार्ट करेंगे, ठीक है। ये रहा। अब ये टॉपिक काफ़ी इजी है, चलिए समझते हैं। लिखा है कि इंडिया में one of the largest road networks पाया जाता है, ठीक है। फिर आगे लिखा है कि Roadways have preceded Railways, और इंडिया में जो Roadways है वो ज़्यादा डेवलप्ड है, उनका लेंथ ज़्यादा है रेलवे के मुकाबले में, ठीक है। और ये भी बात बोला गया है कि they still have an edge over railways in view of the ease with which they can be built and maintained, ठीक है। मतलब एज ओवर मतलब एडवांटेज, ये Roadways का एडवांटेज है Railways के ऊपर, मतलब Roadways में हमें कुछ एडवांटेज मिलता है दो सेंस में। नंबर वन, इतन ease with which they can be built, इसको बनाना सबसे पहला ईजी है Roadways को, और दूसरा इनको मेंटेन करना काफ़ी ईजी है। तो ये दो सेंस में जो Roadways है एडवांटेज है उनको Railways के मुकाबले में, ठीक है। एज ओवर का मतलब एडवांटेज। चलिए फिर आगे और कंपैरिजन किया गया है Roadways और Railways का। लिखा है the growing importance of road transport vis a vis, मतलब in comparison to rail transport is rooted in the following reasons. तो ऐसा क्या रीजन्स है कि रोड ट्रांसपोर्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंस गेन करते जा रहा है रेल ट्रांसपोर्ट के मुकाबले? तो ये सब यहाँ पे रीजंस दिया गया है कि क्यों रोड ट्रांसपोर्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट या फिर ज़्यादा एडवांटेजियस है। तो सबसे पहला number one, construction cost of road is much lower than that of a railway lines. Railway lines बिछाने के मुकाबले रोड बनाना का जो खर्च है वो काफ़ी कम है, इसलिए रोड ट्रांसपोर्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट मतलब रोल प्ले करता है, ठीक है, ज़्यादा ईजी है। फिर दूसरा रीज़न दिया गया है कि रोड्स कैन ट्रावर्स यानी cover comparatively more dissected and undulating topography. Topography मतलब ज़मीन का स्ट्रक्चर। तो ऐसा ज़मीन जो, जो काफ़ी डाइसेक्टेड है, कटा छटा है और अनडुलेटिंग उबड़ खाबड़ है, ऐसा अगर कोई मान लीजिए ज़मीन है तो यहाँ पे रोड्स को बनाना काफ़ी ईजी है रेलवे के मुकाबले में, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है कि रोड जो है वो ऐसे एरिया को भी कवर कर लेता है, ट्रावर्स कर लेता है, ठीक है, रेलवे यहाँ पे नहीं बना सकते हैं। तो ये हो गया दूसरा रीज़न कि रोड्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर आते हैं तीसरे रीज़न पे। तीसरा रीज़न है कि roads can negotiate higher gradients of slopes and as such can traverse mountain such as the Himalayas. तो अगर कोई ऐसा ज़मीन है जो काफ़ी स्लोपी है, जहाँ पे हायर ग्रेडियंट है, मतलब जो चढ़ान है वो काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है, ये प्लेन एरिया है, ऐसा मान लीजिए इसका चढ़ान काफ़ी ज़्यादा है, तो जहाँ पे हायर ग्रेडियंट है वहाँ पे रोड्स बनाना काफ़ी ईजी है, ठीक है, और इतना ईजी है कि हम हिमालयस तक कभी को भी रोड्स के ज़रिए कवर कर सकते हैं, ठीक है। चलिए फिर आते हैं चौथे रीजन पे। चौथा रीजन है कि road transport is economical in transportation of few persons and relatively smaller amount of goods over short distance. अगर कुछ ही लोगों को ट्रैवल करना है और सामान भी काफ़ी कम है और कम दूरी तय करना है तो वहाँ पे रोड ट्रांसपोर्ट काफ़ी सस्ता पड़ता है। तो ये भी एक रीज़न है कि, अ, रोड ट्रांसपोर्ट यहाँ पे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है रेल ट्रांसपोर्ट के मुकाबले। फिर आते हैं फिफ्थ रीज़न पे।
कि it also provides door to door service, thus the cost of loading and unloading is much lower. मतलब अगर कोई सामान आपको हर घर में पहुंचाना है, हर डोर टू डोर में सप्लाई करना है, तो ऐसा तो नहीं है कि आप सब घर में रेलवे लाइन एक ट्रैक बिछा दे जो हर घर से गुजरता हो, ठीक है, और सब घर में सामान देंगे, ऐसा तो हो नहीं सकता है। आपको वो सर्विस कैसे प्रोवाइड करना पड़ेगा, रोड्स के थ्रू ही प्रोवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। तो रोड यहाँ पे काफ़ी एडवांट एडवांटेज में है रेलवे के मुकाबले। फिर अगला सिक्स्थ है कि road transport is also used as a feeder to other modes of transport such as they provide a link between railway stations, airport and sea port, ठीक है। मतलब अगर आपको रेलवे स्टेशन से एयरपोर्ट जाना है या फिर सी पोर्ट जाना है तो आप कैसे जाएंगे, रोड ट्रांसपोर्ट के थ्रू ही जाएंगे। तो ये एज अ फीडर ट्रांसपोर्ट है, रोड ट्रांसपोर्ट के बिना ये सब काम नहीं कर पाएंगे, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया सिक्स रीजंस जिस वजह से हम बोल सकते हैं कि रोड ट्रांसपोर्ट है वो एडवांटेजियस पोजीशन में है रेल ट्रांसपोर्ट के मुकाबले में, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं रोड्स का क्लासिफिकेशन। रोड्स को सिक्स क्लासेस में डिवाइड किया गया है on the basis of their capacity, ठीक है। वो सिक्स क्लासिफिकेशन क्या है देखिए, number one golden quadrilateral super highway, number two national highway, तीसरा है state highway, चौथा है डिस्ट्रिक्ट रोड और पांचवा है अदर रोड और सिक्स्थ है border road, ठीक है। इन छहों को स्टडी करेंगे। स्टार्ट करते हैं सबसे पहले वाले से, गोल्डन quadrilateral super highways. लिखा है कि गवर्नमेंट ने एक बहुत ही major road development project launch किया है जिसमें ये चार सिटीज़ जो है दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई, मुंबई, इन चारों को लिंक किया गया है, ठीक है। कैसे लिंक किया गया है? By six lane super highway. आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, इसको बोलते हैं सिक्स लेन सुपर हाईवे, ठीक है। इसमें छः लेन है, मतलब छः लेन से गाड़ियाँ जा आ सकती है, ठीक है। तो वो यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे एंड दिल्ली का ज़रूरत नहीं था, पता नहीं क्यों लिखा हुआ है, इसको हटा देते हैं। अब अब पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि the government has launched a major road development project linking Delhi, Kolkata, Chennai, Mumbai by six lane super highway, ठीक है। इसको एक बार हम मैप में समझ लेते हैं। ये देखिए, यहाँ पे देखें तो सबसे पहले यहाँ पे है दिल्ली, ठीक है, और यहाँ पे है मुंबई, और यहाँ पे है चेन्नई, और यहाँ पे है कोलकाता, ठीक है। तो इन चारों जो सिटीज़ है इसको कनेक्ट किया जा रहा है सिक्स लेन सुपर हाईवे से, कनेक्ट हो चुका है, ठीक है। और ये कौन सा शेप बन रहा है, इसको हम लोग बोलते हैं quadrilateral, तो इसी को बोला गया है गोल्डन quadrilateral, समझे, क्योंकि ये चार जो मेन मेन सिटीज़ है उनको कनेक्ट किया गया है by six lane super highway. फिर अगला पॉइंट है, एक और रोड का बारे में डिस्कस किया गया है, वो रोड है नॉर्थ साउथ कॉरिडोर, और एक रोड है जिसको बोलते हैं ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर, ठीक है। ये जो नॉर्थ साउथ कॉरिडोर है, समझ में आ रहा है कि कंट्री का जो नॉर्दर्न पार्ट है जम्मू कश्मीर, वहाँ से श्रीनगर, ठीक है, और साउदर्न जो पार्ट है तमिलनाडु में, वहाँ पे कन्याकुमारी, इन दोनों को लिंक करता हुआ जो रोड है उसको बोलते हैं नॉर्थ साउथ कॉरिडोर।
आप इस मैप में देखिए, ये रहा, यहाँ पे जम्मू कश्मीर में ये हो गया श्रीनगर, यहाँ से ये रोड स्टार्ट हुआ है जो काला, हल्का काला से सेट किया हुआ है, देख पा रहे हैं आप, ठीक है। और ये जाते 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 कहाँ तक गया है, साउदर्न पार्ट में जो तमिलनाडु का जो कन्याकुमारी है यहाँ पे, इसको बोला गया है नॉर्थ साउथ कॉरिडोर, ठीक है। चलिए ऐसे आप देखेंगे तो ज़्यादा समझ में आएगा। ये जो थोड़ा डार्क कलर वाला लाइन है ये नॉर्थ साउथ कॉरिडोर शो कर रहा है, ठीक है। फिर वैसे ही ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर भी है। ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर किसको लिंक करता है, देखिए east west corridor connecting Silchar जो कि आसाम में है और पोरबंदर जो कि गुजरात में है, उसको कनेक्ट करता है। मैप में समझ लेते हैं, आसाम में इधर है सिलचर, ठीक है, और इधर गुजरात में है पोरबंदर, तो ये ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर इसको बोला गया है, समझे। तो ये जो तीन रोड है, तीन मेजर रोड, एक हो गया गोल्डन quadrilateral, ये चा-, चारों सिटीज़ को कनेक्ट करता हुआ, एक हो गया नॉर्थ साउथ कॉरिडोर और एक हो गया ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर। ये तीनों ही, अ, ये जो मेजर प्रोजेक्ट था उस प्रोजेक्ट के पार्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्या है ये सुपर हाईवे बनाने का, तो ये सुपर हाईवे बनाने का यही ऑब्जेक्टिव है कि लोगों को टाइम कम से कम लगे, टाइम रिड्यूस हो और डिस्टेंस भी कम से कम, अ, हो, ठीक है, मतलब डिस्टेंस भी रिड्यूस हो इन सब प्लेसेस के बीच में। पहले क्या था, ये हाईवे बनने का पहले कि काफ़ी घूर के जाना पड़ता था अगर दिल्ली से मुंबई जाना है तो, अब ये हाईवे बन गया है तो सीधा डायरेक्ट रोड है दिल्ली से मुंबई का, ठीक है। चलिए फिर these highways, highway projects are being implemented by the National Highway Authority of India. यह बात आप याद रखेंगे कि ये इसको मेंटेन कौन करता है, तो National Highway Authority of India N H A I, ये इसको इस प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट किया हुआ है, ठीक है, ये रोड्स को मेंटेन करता है ये वाला, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले टाइप के रोड में जो कि है नेशनल हाईवे। नेशनल हाईवे जो है वो कंट्री का एक्सट्रीम पार्ट्स को लिंक करता है। ये तो, ये जो था गोल्डन quadrilateral super highway, ये सिर्फ चार मेन मेन सिटीज़ को कनेक्ट करता है ना, इसके अलावा और भी तो बहुत सारे सिटीज़ है, तो उनको कौन कनेक्ट करता है, नेशनल हाईवे कनेक्ट करता है, ठीक है। इसको मेंटेन कौन करता है ये नेशनल हाईवे को, तो नेशनल हाईवे को लेड और मेंटेन, बनाने और मेंटेन करने का काम सी पी डब्ल्यू डी करता है, सेंट्रल पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट। याद रखिएगा यहाँ पे वर्क्स है, ठीक है। फिर इनका एक खास बात ये भी होता है नेशनल हाईवे का कि ये सब रोड्स जो है वो मेनली नॉर्थ साउथ और ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में रन करते हैं। आप इस मैप में अगर देखें तो इस टाइप के जो लाइन है वो नेशनल हाईवे रिप्रेजेंट कर रहा है विथ नंबर, ठीक है। तो आप देखेंगे ज़्यादातर जो नेशनल हाईवे है वो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में या फिर ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में ही आ रहा है, ठीक है, इस टाइप का है, वही यहाँ वही बात यहाँ पे लिखा है, ठीक है।
और फिर आगे लिखा है कि the historical Sher Shah Suri Marg is called national highway one between Delhi and Amritsar. Delhi और अमृतसर को जो हाईवे लिंक करता है उसको नेशनल हाईवे वन बोला गया है, ठीक है। नेशनल हाईवे का नंबरिंग किया गया है वन टू थ्री फोर करते करते, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो रोड बनाया गया है उसके ऊपर एक नंबर लिख दिया गया है, ये सब नेशनल हाईवे का नंबर है। तो अगर आपके पास पुराना बुक है तो उसमें दिया गया है कि कौन सा कौन सा हाईवे, कुछ इंपॉर्टेंट हाईवेज़ का नाम दिया गया है नेशनल हाईवे का, ठीक है। तो ये नया बुक है जो 2021-2022 में प्रिंट हुआ है, इसमें उतना सारा नाम नहीं दिया गया है, आप सिर्फ इतना ही प्रिपेयर कीजिएगा, ठीक है। सिर्फ नेशनल हाईवे वन के बारे में यहाँ पे लिखा गया है। ये हो गया नेशनल हाईवे। अब बात करते हैं state highway के बारे में। स्टेट हाईवे पता ही है, स्टेट के अंदर बनता होगा। ये जो है ये roads linking a state capital with different district headquarters are known as state highway. ये मान लीजिए कोई एक स्टेट है, स्टेट का जो मेन कैपिटल है यहाँ पे रहा और इसमें कई सारा डिस्ट्रिक्ट होता है, ठीक है, तो उस डिस्ट्रिक्ट का हेडक्वार्टर होता है, ठीक है। तो स्टेट कैपिटल को डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर से जो रोड्स लिंक करता है उस रोड को क्या बोलते हैं, स्टेट हाईवे बोलते हैं। समझ गए। इसको कौन मेंटेन करेगा, तो स्टेट पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट, ये इसको कंस्ट्रक्ट और मेंटेन करती है, ठीक है। नेशनल हाईवे को कौन मेंटेन कर रहा था, CPWD, central public works department. ये गोल्डन quadrilateral को कौन मेंटेन करता है, तो national highway authority of India, ठीक है। चलिए, तो इतना ही बात आपको यहाँ से प्रिपेयर करना है। अब आ जाते हैं district roads पे। ये रोड्स ऐसे होते हैं जो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर को अदर प्लेसेस ऑफ डिस्ट्रिक्ट से कनेक्ट करते हैं। ये स्टेट, ये स्टेट कैपिटल, यहाँ पे बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट्स है, तो डिस्ट्रिक्ट का जो हेडक्वार्टर है उसको जो डिस्ट्रिक्ट का अदर प्लेसेस में जो कनेक्ट करता है ना, ये सब रोड्स को क्या बोलते हैं, डिस्ट्रिक्ट रोड, ठीक है। इसको मेंटेन करते हैं जिला परिषद, ये बात आप याद कर लेंगे। और अगला रोड है अदर रोड्स। ये सब ऐसे रोड्स होते हैं जो रूरल एरिया में बनाए जाते हैं। ये रूरल एरिया के जो अलग अलग विलेजेस हैं उनको लिंक करता है टाउन्स के साथ, ठीक है, वो इस कैटेगरी में आते हैं। और इन सब रोड्स को बनाया जाता है किस योजना के तहत, प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना, ठीक है। जो ग्राम का या फिर जो विलेज का जो अंदर का इलाका है उसको टाउन से कनेक्ट करता है ये रोड, ठीक है। चलिए फिर अगला रोड्स पे आ जाते हैं, वो है border roads. इसको कौन मेंटेन करता है, तो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, शॉर्ट में बी आर ओ बोलते हैं। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग है, ये इसको कंस्ट्रक्ट और मेंटेन करता है border roads को, ठीक है। कंट्री का जो बॉर्डर इलाका है वहाँ पे ये रोड्स बनाया जाता है। ये ऑर्गेनाइजेशन को डेवलप किया गया था 1960 में ताकि ये रोड्स बना पाए स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस एरिया में, खासकर से नॉर्दर्न और नॉर्थ ईस्टर्न जो बॉर्डर एरिया है वहाँ पे, ठीक है। ये रोड का बनने का बाद जो एसेसिबिलिटी है डिफ़िकल्ट टेरेन में, वो इलाके पर जहाँ पे पहले पहुँचना मुश्किल था वहाँ पे अब थोड़ा आसानी से पहुँचा जा सकता है। और साथ ही साथ वहाँ का ये सब जो एरिया है इनका इकोनॉमिक डेवलपमेंट में भी काफ़ी हेल्प मिला है ये सब रोड से, ठीक है। तो इतना बात आप प्रिपेयर कर लेंगे इन छः टाइप के रोड के बारे में। चलिए आगे मूव कर जाते हैं।
फिर अगला टॉपिक है रोड्स का classification on the basis of type of material used. ठीक है, किस टाइप का मटेरियल से रोड्स बनाया जा रहा है उसके बेसिस पे रोड्स दो टाइप के होते हैं। एक होता है मेटल रोड जिसको, अ, पक्का रोड बोलते हैं, और अनमेटल रोड्स जिसको कच्चा रोड भी बोलते हैं। ठीक है, मेटल रोड जो है यानी पक्का रोड, ये कैसे बनता है, सीमेंट से या फिर कॉन्क्रीट या फिर बिटुमिन ऑफ कोयल, अलकतरा जिसको बोलते हैं, उससे भी बन जाता है ये मेटल रोड्स। ठीक है, पता ही है आपको। एंड देयरफॉर, देयरफॉर के बाद ये जो नया बुक है यहाँ पे कुछ मिसिंग है। ठीक है, ये कुछ और ही टॉपिक यहाँ पे कनेक्ट कर दिया गया है। इसको हम पुराने बुक से चेक किए तो यहाँ पे एक टॉपिक है, अ, रोड density, वो छूटा हुआ है और इसका भी कुछ पार्ट यहाँ पे मिसिंग था। ठीक है, तो आपके पास भी अगर ये सेशन वाला बुक है तो आपके बुक में भी ये थोड़ा मिस प्रिंटिंग देखने को मिलेगा। ये देयरफॉर के बाद इस बुक में मिसिंग है, इसको हम पुराने बुक से कवर करेंगे। ये देखिए, ये मेरे पास अब पुराना बुक है 2015-16 वाला। यहाँ पे देखिए देयरफॉर के बाद क्या लिखा है, therefore these are all weather roads, unmetalled roads go out of use in the rainy season. ये जो मेटल रोड्स है इनको हम ऑल वेदर रोड्स बोलते हैं, सभी वेदर में ये काम करता है। लेकिन जो अनमेटल रोड्स है यानी जो कच्चा रोड है, ये रेनी सीजन में आउट ऑफ यूज चला जाता है, काम नहीं कर पाता है। ठीक है, तो ये इतना दो पॉइंट आप प्रिपेयर करके रखेंगे मेटल और अनमेटल रोड्स के बारे में। ये, ये पार्ट अगर आपके पास नया बुक है तो ये पार्ट आपके बुक में नहीं होगा। ठीक है, तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर आप एक पेज में लिख के रख लीजिए। ये पूरा छोटा सा टॉपिक है road density. Road density होता क्या है, तो length of road per hundred square kilometre of area is known as road density. ये मान लीजिए 100 किलोमीटर स्क्वायर एरिया है, तो इस एरिया में कितना लंबा रोड बना हुआ है, तो इस रोड का लेंथ को ही क्या बोलेंगे, रोड density बोलेंगे। समझे कि नहीं समझे? समझे। अब इसका एक खास बात है कि distribution of road is not uniform in the country. पूरे कंट्री में हर जगह सेम अमाउंट ऑफ रोड नहीं मिलता है, किसी एरिया में रोड ज़्यादा है, किसी एरिया में रोड कम है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम जम्मू कश्मीर में बात करें तो यहाँ पे रोड density सिर्फ 12.14 किलोमीटर है, और वहीं अगर हम केरला का बात करें तो यहाँ पे रोड density देखिए 517.77 किलोमीटर है। तो यहाँ पे काफ़ी हाई है, यहाँ पे काफ़ी कम है। ठीक है, ये बात आप याद रखेंगे, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि स्टेट का नाम बताइए जहाँ पर रोड density काफ़ी कम है, तो आपको लिखना पड़ेगा जम्मू कश्मीर, और ऐसा स्टेट जहाँ पर रोड density काफ़ी ज़्यादा है तो केरला हो जाएगा। ठीक है, और अगर पूरा कंट्री का रोड density का बात करें तो ऑन एन एवरेज 142.68 किलोमीटर ये रोड density है। ठीक है, चलिए फिर आगे लिखा है कि जो इंडिया में रोड ट्रांसपोर्टेशन है ना, ये कई सारे प्रॉब्लम्स को फेस कर रहा है। कौन सा कौन सा प्रॉब्लम से देखिए, नंबर वन, अगर हम ट्रैफिक और पैसेंजर्स को देखें, इनका नंबर्स को देखें, तो उस हिसाब से जो इंडिया में रोड नेटवर्क है वो इनएडिक्वेट है। ये पहला प्रॉब्लम है। ठीक है, रोड्स का रोड नेटवर्क जो है वो कम है। दूसरा, about half of the road, आधे रोड्स अनमेटल्ड है यानी कच्चे हैं, and this limits their usage during the rainy season. और हमें पता है अनमेटल रोड्स रेनी सीजन में आउट ऑफ यूज़ हो जाते हैं, इनको यूज़ करना मुश्किल है। ठीक है, ये दूसरा प्रॉब्लम। तीसरा, जो नेशनल हाईवे है उनका नंबर भी काफ़ी इनएडिक्वेट है, इनको भी ज़्यादा होना पड़ेगा, ठीक है। ये तीसरा प्रॉब्लम हो गया। और चौथा, moreover the roadways are highly congested in cities and most of the bridges and culverts are old and narrow. जो ज़्यादातर जो Roadways जो सिटीज़ में पाए जाते हैं वो काफ़ी कंजस्टेड है, ठीक है, और जो ज़्यादातर ब्रिज और कलवर्ट बने हुए हैं वो काफ़ी पुराने हो चुके हैं और काफ़ी सिकुड़े हुए हैं। तो ये सब प्रॉब्लम से जूझ रहा है रोड ट्रांसपोर्टेशन इन इंडिया, ठीक है। इसके ऊपर भी एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। क्वेश्चन आपसे पूछेंगे कि what are the problems faced by the road transportation in India, तो ये चार प्रॉब्लम्स आपको याद रखना है। इसके साथ साथ क्वेश्चन इसके ऊपर भी बनता है, आपसे बोलेंगे कि डिफाइन Road density, तो ये Road density का डेफिनेशन हो जाएगा। उसके बाद इसी में ऐड करेंगे कि what is the average road density in India, तो इंडिया का अगर बात करा जाए तो वो होगा 142.68। फिर name the states having the highest and lowest densities respectively, तो लोएस्ट है, लोएस्ट है जम्मू कश्मीर में और हाईएस्ट है केरला में। इसके पीछे भी रीज़न है, जो जम्मू एंड कश्मीर का, का जो टोपोग्राफी है, जो टेरेन है वो काफ़ी माउंटेनियस है, तो यहाँ पे रोड्स कम है थोड़ा, और केरला, केरला चूँकि प्लेन इलाका है तो यहाँ पे रोड्स ज़्यादा है, ठीक है। चलिए फिर एक क्वेश्चन यहाँ से भी बन जाएगा कि रोड्स का क्या एडवांटेज है रेलवे के ऊपर, ठीक है। तो ये जो हमने छः रीजन्स देखा था A B C D E F, ये छः रीजन आपको लिखना पड़ेगा। आपसे पूछेंगे कि why is road transport more useful than rail transport in India, give reasons, तो ये छः रीजन आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए तो इतना ही चीज़ आप प्रिपेयर कर लीजिए। और ये सब जो स्पेसिफिक टाइप के रोड्स है, इनका क्या क्या फीचर्स है, किसको किसको कनेक्ट करता है, कौन मेंटेन करता है, जो जो मतलब अंडरलाइन किए हैं उतना आप प्रिपेयर कर लीजिए, काफ़ी होगा, ठीक है, ईजी है। अब हम स्टार्ट करेंगे Railways. अब हम आते हैं दूसरे रोड ट्रांसपोर्ट पे जो कि है Railways, ठीक है। देखिए लिखा है कि Railways क्या है, प्रिंसिपल यानी मेन मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है सामान के लिए भी और पैसेंजर्स के लिए भी, ठीक है। Railways also make it possible for people to conduct multifarious, multifarious का मतलब होता है different kinds of activities like business, sightseeing, pilgrimage along with transportation of goods over long distance. तो रेलवे जो है अलग-अलग टाइप ऑफ एक्टिविटीज़ जो है उनको करने का मौका देता है, जैसे कि आप बिजनेस कर सकते हैं, बिजनेस के सिलसिले में कहीं जा आ सकते हैं, ठीक है, या फिर कोई सामान अपना भेज सकते हैं, बिजनेस कर सकते हैं Railways के थ्रू, ठीक है। फिर साइट सीइंग, घूमने फिरने जाना है तो उसके लिए Railways का इस्तेमाल कर सकते हैं। किसी को, अ, धार्मिक स्थल का यात्रा करना है तो उसके लिए भी Railways का इस्तेमाल कर सकते हैं। और गुड्स का ट्रांसपोर्टेशन तो है ही, अगर आपको लॉन्ग डिस्टेंस भेजना है तो। तो Railways ये सब डिफरेंट काइंड्स ऑफ एक्टिविटीज़ हमारे लिए करके करने में हेल्प करता है, ठीक है।
फिर इसके अलावा apart from an important means of transport the Indian Railways have been an have been a great integrating force for more than 150 years. Railways जो है वो एक इंटीग्रेटिंग फोर्स की तरह काम करता है। आपको पता पता है कि हमारा कंट्री कितना डाइवर्स है, कितना बड़ा साइज है इसका, ठीक है। तो यहाँ पे कंट्री के एक कोने से दूसरे कोने तक अगर जाने का सबसे सस्ता में अच्छा फैसिलिटी प्रोवाइड करने वाला ट्रांसपोर्ट कौन है? Railways है, ठीक है। तो बोल सकते हैं कि जो कंट्री के जो लोग हैं वो कनेक्टेड है, वो एक जगह से दूसरे जगह जा पाते हैं काफ़ी सस्ते तरीके से, तो वो फैसिलिटी होता है रेलवे में, ठीक है। तो रेलवे इस तरीके से हमारे पूरे कंट्री को क्या करता है, यूनाइट यानी इंटीग्रेट करता है, जोड़ के रखा हुआ है, ठीक है। फिर अगला देखिए, railways in India bind the economic life of the country as well as accelerate the development of the industry and agriculture. Railways कुछ और भी फंक्शन परफॉर्म करता है। बहुत सारे लोगों का जो इकोनॉमिक लाइफ है वो Railways पे डिपेंडेंट है, ठीक है। किसी न किसी डायरेक्ट या फिर इनडायरेक्ट तरीके से वो Railways पे डिपेंडेंट है अपना रोजी रोटी को कमाने के लिए, ठीक है। इसके अलावा जो इंडस्ट्री है, एग्रीकल्चर है, ये सब भी Railways पे डिपेंडेंट होते हैं, क्योंकि बहुत सारा सामान Railways के थ्रू इधर उधर जाता है, ठीक है। रॉ मटेरियल्स कैरी करना हो गया, फाइनल प्रोडक्ट को सेल करना हो गया, ये सब काम Railways के थ्रू होता है। तो ये सब क्या है, एडवांटेजेस है रेल रेल ट्रांसपोर्ट का। कितना हो गया, एक दो तीन चार, ये चार एडवांटेज आप तैयार करके रखेंगे। इसके ऊपर एक क्वेश्चन बन जाता है, आपसे एग्जाम में पूछ लेंगे कि explain the importance of railway as the principal mode of transportation for freight and passengers in India. तो आपको ये सब बात लिख देना है, ठीक है। चलिए फिर आगे कुछ यहाँ पे फैक्ट दिया हुआ है। सबसे पहला, ये जो इंडियन रेलवे है ये सबसे बड़ा पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है हमारे कंट्री में, ठीक है। इसके बाद सबसे पहला जो ट्रेन जो चला था वो कहाँ से कहाँ तक चला था, मुंबई से थाने के बीच में चला था नाइन एटीन फिफ्टी थ्री में, ठीक है। और डिस्टेंस कितना कवर किया था, चौंतीस किलोमीटर। ये सब कुछ फैक्ट्स है, ये भी आप ध्यान रखें। इसके बाद यहाँ पे जोन्स में, जोन्स के बारे में बताया गया है। इंडियन Railways को कई सारे जोन्स में डिवाइड किया गया है। इस बुक में सिक्सटीन जोन्स दिया गया है, लेकिन एट प्रेजेंट टोटल एटीन जोन्स है इंडियन रेलवे के, ठीक है। ये बात भी आप ध्यान रखेंगे। अब बात करते हैं कि इंडिया में किस जगह पे कितना रेलवे है। देखिए, the distribution the distribution pattern of the railway network in the country has been largely influenced by physiographic, economic and administrative factor. किस जगह पे, किस स्टेट में, ठीक है, किस रीजन में कितना रेलवे लाइंस होगा वो डिपेंड करेगा तीन चीज़ों पे। फिजियोग्राफिक, वहाँ का ज़मीन कैसा है, इकोनॉमिक, वहाँ पे बिजनेस कैसा है, ठीक है, लोग रहते हैं कि नहीं, और एडमिनिस्ट्रेटिव फैक्टर्स, वहाँ पे कोई प्रशासन है कि नहीं, ठीक है। ये तीन चीज़ पे डिपेंड करेगा कि वहाँ पे रेलवे लाइन का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होगा। इसको हम एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए नॉर्दर्न प्लेन्स, ठीक है, नॉर्दर्न प्लेन्स क्या है, एक लेवल लैंड है यहाँ पे, इंडिया का जो नॉर्थ वाला इलाका है जहाँ पे गंगा नदी बहता है, वहाँ पे एक लेवल लैंड मिलता है। उसके बाद यहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी काफ़ी हाई है, काफ़ी ज़्यादा लोग भी रहते हैं, और इसके साथ साथ रिच एग्रीकल्चरल रिसोर्सेज है। ये तीन रीजन का वजह से यहाँ पे जो रेलवे लाइन है वो काफ़ी ज़्यादा मतलब डेंसिटी में डेवलप हुए हैं, ठीक है।
क्यों? क्योंकि देखिए लेवल लैंड है, यहाँ पे रेलवे लाइंस बिछाना काफ़ी ईजी होगा। पॉपुलेशन डेंसिटी है, मतलब रेलवे को भी पता है कि यहाँ पे अगर हम ट्रेन सेवा स्टार्ट करेंगे तो लोग ट्रैवल करेंगे और इंडियन रेलवे को कमाई होगा, ठीक है। तो पॉपुलेशन डेंसिटी होने से ये फ़ायदा हो गया। रिच एग्रीकल्चरल रिसोर्सेज, इसका होने का वजह से जो लोग हैं वो Railways को बिजनेस पर्पज़ के लिए भी यूज़ करेंगे, ठीक है। तो ये सब कुछ फेवरेबल कंडीशन है जिस वजह से नॉर्दर्न प्लेन्स में इंडियन रेलवे काफ़ी अच्छा डेवलप हुई है। लेकिन साथ ही साथ यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स भी है। यहाँ पे कई सारे नदियाँ पाई जाती है, गंगा, यमुना, ये सब, ठीक है। तो यहाँ पे, अ, जो इनका रिवर बेड है वहाँ पे क्या बनाना पड़ता है, ब्रिज बनाना पड़ता है नदी को क्रॉस करने के लिए। तो ये कुछ ऑब्स्टेकल है, ठीक है। ये हमने बात कर लिया नॉर्दर्न प्लेन्स का। आगे बात करते हैं पेनिनसुलर रीजन का। पेनिनसुलर रीजन समझते हैं, अगर आप मैप देखें ये रहा, तो ये वाले पार्ट को पेनिनसुलर रीजन बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हिल्स पाया जाता है। तो वही लिखा है कि in the hilly terrains, terrain मतलब टाइप ऑफ लैंड, ठीक है। तो हिली लैंड जो है पेनिनसुलर रीजन में, वहाँ पे रेलवे ट्रैक्स को किसके थ्रू बनाया जाता है, जहाँ पे लो हिल्स है वहाँ पे, फिर जहाँ पे गैप्स हो गया, टनल्स हो गया, ये सब का हेल्प से यहाँ पे रेलवे ट्रैक्स बिछाया जाता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं हिमालयन माउंटेन्स के बारे में। कहाँ है हिमालयन माउंटेन्स? तो इंडिया का नॉर्दर्न साइड ये रहा, यहाँ पे है हिमालयन माउंटेन्स, ठीक है। और अभी जो हमने यहाँ पे देखा था ना ये नॉर्दर्न प्लेन्स के बारे में, ये कहाँ पे है? तो जिनको पता नहीं इसको बोला जाता है नॉर्दर्न प्लेन्स, ठीक है। चलिए, तो क्या लिखा है हिमालयन के बारे में कि हिमालयन जो माउंटेन्स है ये भी काफ़ी अनफेवरेबल है रेलवे लाइंस को कंस्ट्रक्शन को लेके, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ऊंचाई है, हाई रिलीफ है, फिर स्पार्स पॉपुलेशन, पॉपुलेशन भी काफ़ी कम है, तो रेलवे लाइंस बिछा के ज़्यादा फ़ायदा होगा नहीं। लैक ऑफ इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी, यहाँ पे बिजनेस अपॉर्चुनिटी भी काफ़ी कम है। तो ये तीन रीजन से हिमालयन माउंटेन्स में उतना रेलवे लाइंस डेवलप नहीं है, ठीक है। फिर आगे देखिए, likewise it was difficult to lay railway lines on the sandy plain of western Rajasthan. जो राजस्थान है उसका वेस्टर्न साइड में काफ़ी बलुई मिट्टी है, ठीक है, रेतीला है, तो वहाँ पे रेलवे लाइंस बिछाना काफ़ी मुश्किल है। फिर गुजरात में जो दलदलिया इलाका है, जो स्वैम्पी रीजन है, वहाँ पे भी रेलवे लाइंस बिछाना काफ़ी मुश्किल है। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड, इस सब का जो फॉरेस्टेड इलाका है वहाँ पे भी ट्रैक्स बिछाना मुश्किल है, ठीक है। इसके साथ साथ अगर हम बात करें वेस्टर्न घाट के बारे में, वेस्टर्न घाट को सह्याद्री बोला जाता है, ठीक है। तो इसको भी, यहाँ पे भी अगर आपको रेलवे लाइंस बिछाना है तो ये भी आप कर सकते हैं थ्रू गैप्स और पासेस के थ्रू ही, ठीक है। जहाँ पे गैप है, दो माउंटेन्स के बीच में अगर गैप है तो ये इसी के थ्रू रेलवे लाइंस आप बिछा सकते हैं, ठीक है। फिर हाल फिलहाल में एक, अ, कोंकण रेलवे को डेवलप किया गया है, कहाँ पे? वेस्टर्न कोस्ट में। कोंकण कोस्ट का अगर हम लोकेशन देखें मैप में तो वो इस साइड है, यहाँ पे, यहाँ पे है कोंकण कोस्ट, ठीक है। तो यहाँ पे रेलवे लाइंस डेवलप किया गया है, इससे काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज भी मिला है। देखते हैं क्या क्या मिला है। ये देखिए, In recent times the the development of Konkan railway along the west coast, ठीक है, कंट्री का वेस्टर्न साइड में डेवलप हुआ है, has facilitated facilitated the movement of passengers and goods in this most important economic region of India. इससे पैसेंजर्स और सामान का मूवमेंट ईजी हो गया इस इलाका में। और इसके साथ साथ it has also faced a number of problems such as sinking of track in some stretches and landslides. Konkan railway में एक प्रॉब्लम भी फेस करना पड़ा कि यहाँ पे जो ट्रैक्स है वो डूब जाते हैं और कहीं कहीं पे लैंडस्लाइड हो जाता है, ठीक है, तो ये प्रॉब्लम्स यहाँ पे फेस करना पड़ा है। चलिए, तो ये छोटा सा टॉपिक था, इसके ऊपर क्वेश्चन कैसा बनता है वो देख लेते हैं, तब अच्छे से क्लियर होगा। आपसे एग्जाम में एक जनरल स्टेटमेंट देंगे, ये वाला बोलेंगे कि the distribution pattern of railway network in India has been mainly influenced by physiographic and economic factors. इसको बोलेंगे सपोर्ट कीजिए, support the statement with suitable examples. तो आपको ये सारा बात बताना पड़ेगा, ठीक है। पहले आप नॉर्दर्न प्लेन्स के बारे में बताएंगे, फिर पेनिनसुलर रीजन का हिली टेरेन्स के बारे में बताएंगे, फिर हिमालयन माउंटेन्स, फिर गुजरात, राजस्थान और ये सब इलाका, फिर वेस्टर्न घाट और फिर कोंकण रेलवे, ठीक है। फिर एक छोटा छोटा क्वेश्चन अंदर से भी बन सकता है, आपसे पूछेंगे कि list the factors which favour the development of dense network of railways in the northern plains. ये नॉर्दर्न प्लेन्स में इतना ज़्यादा रेलवे नेटवर्क्स डेवलप हुआ है, इसका रीज़न बताइए। तो लेवल लैंड है, पॉपुलेशन डेंसिटी हाई है, रिच एग्रीकल्चरल रिसोर्सेस है, ये तीन रीजन तीन रीजन से यहाँ पे रेलवे नेटवर्क्स का डेंसिटी ज़्यादा है, ठीक है। चलिए फिर अगला क्वेश्चन यहाँ से पूछ सकते हैं कि state reasons for sparse railway network in Himalayan region. तो हिमालयन रीजन में जो रेलवे नेटवर्क है वो काफ़ी कम है, उसका रीज़न बताइए। तो रीज़न वही है फिर से, हाई रिलीफ है, ठीक है, स्पार्स पॉपुलेशन है और लैक ऑफ इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी, ये तीन रीज़न है यहाँ पे रेलवे डेंसिटी काफ़ी कम है। चलिए फिर कोंकण रेलवे का भी पूछ सकते हैं कि इसका एडवांटेज क्या है और प्रॉब्लम्स क्या है इसका, ठीक है। अब बात करते हैं कि पूरा जो इंडियन रेलवे है वो किन किन प्रॉब्लम से सफ़र कर रहा है। देखिए, rail transport suffer from certain problems, तीन प्रॉब्लम्स यहाँ पे दिया गया है। Number one, many passengers travel without tickets, ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, इससे रेलवे का जो रेवेन्यू है वो कम हो जाता है। दूसरा, theft and damaging of railway property has not yet stopped completely. जो रेलवे प्रॉपर्टी है, रेलवे ट्रैक हो गया, रेलवे का डिब्बा हो गया, उसका चक्का हो गया, ठीक है, ये सब का चोरी हो जाता है। बहुत सारे लोग टॉयलेट के जो मग होते हैं उसको भी चोरी कर लेते हैं। तो ये प्रॉब्लम्स भी है जो रेलवे फेस कर रहा है, ठीक है। इसके साथ साथ एक और तीसरा प्रॉब्लम है कि people stop the train, pull the chain unnecessarily and this cause heavy damage to the railway. लोग टाइम पास के लिए जो रेलवे में जो चेन होता है उसको खींच देते हैं और ट्रेन को रोक देते हैं, ठीक है। इससे ट्रेन का डिले भी होता है और काफ़ी सारा लॉस भी होता है, ठीक है। तो ये तीन प्रॉब्लम्स आप ध्यान रखेंगे।
इसके साथ साथ कई जगह जब प्रोटेस्ट भी होता है तो लोग क्या करते हैं, रेलवे को स्टॉप कर देते हैं, रेलवे प्रॉपर्टी को डैमेज कर देते हैं, तो ये भी एक प्रॉब्लम है। चलिए, तो ये आप तैयार करेंगे। इसके ऊपर भी क्वेश्चन बनता है कि what are the problem faced by Indian railway, बहुत फेमस क्वेश्चन। तो ये तीन चीज़ आप ध्यान रखेंगे। अब आगे मूव करते हैं। अब हम स्टार्ट करते हैं अगले मीन्स ऑफ लैंड ट्रांसपोर्ट को, जो कि है Pipelines ट्रांसपोर्ट। ठीक है, हमने अभी तक, अ, Roadways देख लिया, Railways देख लिया और अगला है अब Pipelines. ठीक है, इसके बाद जो लैंड ट्रांसपोर्ट है वो ख़त्म हो जाएगा। देखिए Pipelines के बारे में कुछ पॉइंट्स हैं। सबसे पहला, ये जो पाइपलाइन ट्रांसपोर्ट नेटवर्क है ना, ये नया है इंडिया में, ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन के फील्ड में। इन द पास्ट, पहले के टाइम में हम लोग Pipelines के जरिए सिर्फ पानी ट्रांसपोर्ट करते थे शहर में और इंडस्ट्रीज़ में, ठीक है। लेकिन अब हम इस Pipelines के जरिए क्रूड ऑयल, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स और नेचुरल गैस, इन तीनों चीज़ों को ट्रांसपोर्ट करते हैं। कहाँ तक? रिफाइनरीज, फर्टिलाइजर फैक्ट्रीज और बिग थर्मल पावर प्लांट्स, इन सब जगह में पहुँचाते हैं Pipelines के थ्रू, ठीक है। और ये जो है ना crude oil, petroleum products, natural gas, ये सब चीज़ कहाँ पाए जाते हैं? तो यहाँ पे oil and natural gas fields. तो इन तीनों ही चीज़ों को oil and natural gas field से निकाल कर इन सब जगहों पे पहुँचाया जाता है। किसके हेल्प से? Pipelines ट्रांसपोर्ट नेटवर्क की हेल्प से, समझे। तो अभी हम क्या पढ़ रहे हैं, हम लोग पढ़ रहे हैं यूजफुलनेस ऑफ पाइपलाइन ट्रांसपोर्ट, ठीक है। तो पहला यूज इसका ये हो गया कि हम लोग Pipelines के जरिए इन तीनों चीज़ों को यहाँ से यहाँ पे ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, समझे। दूसरा यूज़ पे बात मूव करते हैं, तो हम लोग Pipelines के जरिए सॉलिड्स को भी ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। बस कंडीशन ये है कि आप लोग को इस सॉलिड्स को किसको किस में कन्वर्ट करना पड़ेगा, स्लरी में कन्वर्ट करना पड़ेगा। स्लरी यानी इसको आपको सेमी लिक्विड, इसमें आप पानी मिला के थोड़ा इसको लिक्विड ही टाइप बना दीजिए, तब आप इसको Pipelines के जरिए ट्रांसपोर्ट कर पाएंगे, ठीक है। ये अगला इसका यूज़, यूज़ हो गया किसका, पाइपलाइन ट्रांसपोर्ट का, ठीक है। बात करते हैं तीसरे यूज़ पे या फिर इम्पोर्टेंस पे। तीसरा यूज़ इसका ये है कि कई सारे इनलैंड लोकेशंस, इनलैंड लोकेशन मतलब जो समुद्र से दूर है, कंट्री का इंटीरियर पार्ट्स, वहाँ पे कई सारे रिफाइनरीज बने हुए हैं, जैसे कि बरौनी हो गया, मथुरा, पानीपत और गैस बेस्ड फर्टिलाइजर प्लांट्स बने हुए हैं। तो ये सब इनका बनना पॉसिबल इसलिए हो पाया है क्योंकि क्या है, Pipelines ट्रांसपोर्ट अवेलेबल है, ठीक है। अगर Pipelines ट्रांसपोर्ट नेटवर्क अवेलेबल नहीं होता तो हम लोग इतने अंदर पार्ट्स में, इतने इंटीरियर पार्ट्स में ऐसे रिफाइनरीज नहीं बना सकते थे, ठीक है। चलिए, हमने अभी तक तीन यूज़ देख लिया Pipelines ट्रांसपोर्ट नेटवर्क का, यूज़ या फिर एडवांटेज या फिर इंपॉर्टेंस जो भी बोल लीजिए, ठीक है। फिर अगला है कि ये जो पाइपलाइन ट्रांसपोर्ट नेटवर्क है ना, इनका जो रनिंग कॉस्ट है वो काफ़ी कम है। भले ही इनको इनिशियली शुरुआत में इसको लगाने का, Pipelines बिछाने का जो कॉस्ट है वो काफ़ी हाई ज़्यादा पड़ता है, लेकिन बाद में इसको मेंटेन करने का कॉस्ट काफ़ी कम है, तो ये भी एक एडवांटेज बोल सकते हैं, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट एडवांटेज इसका ये है कि it rules out transshipment losses और डिलेज। शिपमेंट के दौरान जो भी लॉसेस है वो होगा नहीं, पाइप के अंदर आप जितना मटेरियल डालेंगे सारा चीज़ डेस्टिनेशन में डिलीवर होगा, ठीक है। और साथ ही साथ डिलेज, ऐसा तो है नहीं कि पाइप के अंदर कोई ट्रैफिक जाम लगेगा, आप जो स्पीड से डालेंगे उसी स्पीड से डिलीवर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे लॉस या फिर डिले का कोई सीन नहीं है इसमें, समझे। तो ये सब कुछ एडवांटेजेस हो गया Pipelines ट्रांसपोर्ट का, समझे। एग्जाम में इसके ऊपर क्वेश्चन पूछ लेते हैं, आपसे पूछेंगे कि, अ, write any four merits of pipeline transport in India, तो तीन यहाँ पे है और फोर्थ फिफ्थ आप ये लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए अब फिर आगे दिया है कि there are three important networks of pipeline transportation in the country. हमारे कंट्री में कई सारे पाइपलाइन ट्रांसपोर्टेशन नेटवर्क्स है, तो उसमें से तीन इंपॉर्टेंट को यहाँ पे डिस्कस किया गया है, ठीक है। सबसे पहला है अपर आसाम से लेकर कानपुर तक जो पाइपलाइन बिछा हुआ है वो, ठीक है। ये किन किन सिटीज़ से होकर गुजरता है, तो गुवाहाटी हो गया, बरौनी हो गया, इलाहाबाद, इन सब जगहों से होकर गुजरता है, ठीक है। और इस, इन सब जगहों पे ब्रांचेस भी है, तो आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि कहाँ से स्टार्ट होता है, कहाँ पे एंड होता है और किन किन सिटीज़ से होकर गुजरता है, ठीक है। ये पहला हो गया पाइपलाइन ट्रांसपोर्टेशन नेटवर्क। दूसरा नेटवर्क है ये, ये स्टार्ट होता है सलाया से जो कि गुजरात में है और ख़त्म होता है जलंधर में जो कि पंजाब में है, और ये इन सब शहरों से होकर गुजरता है, ठीक है। और तीसरा है गैस पाइपलाइन जो कि हजीरा इन गुजरात में स्टार्ट होता है और जगदीशपुर इन उत्तर प्रदेश, इसको इन, इन दोनों प्लेस को कनेक्ट करता है और यहाँ सब इन सब प्लेसेस से होकर गुजरता भी है, ठीक है। इसमें ज़्यादा कुछ समझाने को है नहीं, आपको ये एकदम रट जाना है, ठीक है। इसके ऊपर भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं, आपसे पूछेंगे कि, अ, what are the three most important networks of pipeline transportation in India, तो वो तीनों नेटवर्क ये है, ठीक है। चलिए, तो इतना ही चीज़ आपको प्रिपेयर करना है पाइपलाइन से, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा जो लैंड ट्रांसपोर्ट है वो ख़त्म हो चुका है। एक बार जल्दी से रिकैप कर लेते हैं अभी तक हमने इस चैप्टर में क्या-क्या चीज़ पढ़ा है, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले हमने स्टार्टिंग में देखा कि Lifelines किसको बोला गया है इस चैप्टर में, तो ट्रांसपोर्ट, ट्रेड और Communication को बोला गया है, ठीक है। हमने ट्रांसपोर्ट के बारे में कुछ, अ, लाइंस पढ़े, उसके बाद हमने देखा कि यहाँ से क्वेश्चन कैसा बनता है। फिर हमने बात किया अलग-अलग मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट के बारे में, ठीक है। तो हम लोग अभी तक लैंड ट्रांसपोर्ट पढ़ रहे थे, Roadways खत्म हो गया, रेलवे खत्म हो गया, Pipelines अभी अभी खत्म हुआ, ठीक है। अब हम क्या पढ़ेंगे आगे, Waterways के बारे में, ठीक है। चलिए, फिर उसके बाद हमने देखा कि कैसे टेक्नोलॉजी के आने के बाद जो पूरा वर्ल्ड है ये एक विलेज के रूप में कन्वर्ट हो चुका है। फिर हमने देखा कि ट्रांसपोर्ट, Communication और ट्रेड तीनों ही क्या है, कॉम्प्लीमेंट्री है टू ईच अदर, ठीक है। फिर इतना ही पढ़ा था हमने। फिर हमने ट्रांसपोर्ट स्टार्ट कर दिया। सबसे पहले हमने Roadways से स्टार्ट किया।
हमने देखा कि Roadways का क्या क्या एडवांटेज है Railways के ऊपर, वो हमने देखा। यहाँ पे छः एडवांटेज बताया गया है। फिर हमने क्लासेस ऑफ रोड्स देखा, रोड्स को कैसे क्लासीफाई किया गया है। सिक्स क्लासिफिकेशन है। सबसे पहला गोल्डन quadrilateral super highway, दूसरा National highway, तीसरा state highway, फिर district road, अदर रोड्स और border roads, ठीक है। फिर ये रहा मैप। मैप में देखिए अब क्वेश्चन कैसा आएगा मैप पॉइंटिंग में, तो यहाँ से ऐसा मैप पॉइंटिंग नहीं आएगा, ठीक है। आपके सिलेबस में लिखा हुआ है सिर्फ आ, जो Major ports है और एयरपोर्ट्स, इतना ही आपको प्रिपेयर करना है, वो हम आपको बता देंगे। ये सब मैप आप सिर्फ समझने के लिए यूज़ कीजिए, यहाँ से कुछ भी याद नहीं करना है आपको, ठीक है, कि कौन सा रास्ता कहाँ से गुजर रहा है, ऐसा कुछ प्रिपेयर नहीं करना है। फिर आगे देखिए, फिर आगे हमने देखा कि मटेरियल के बेसिस पे रोड्स को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। फिर यहाँ पे एक पैरा मिसिंग था, कौन सा टॉपिक बताइए, Road density, ठीक है, वो हम आपको पुराने एन सी ई आर टी का जो बुक था उससे प्रिपेयर करवा दिए। फिर स्टार्ट किए Railways, ठीक है, Railways का एडवांटेजेस हमने देखा। फिर यहाँ पे कुछ फैक्ट्स है कि कितना जोन्स कब स्टार्ट हुआ था। फिर हमने देखा कि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेलवे नेटवर्क, ठीक है, वो डिपेंड करता है तीन चीज़ पे, कहाँ पे क्या सीन है वो हमने देखा। उसके बाद रेल ट्रांसपोर्ट जो है उसमें उसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स है, ये तीन प्रॉब्लम हमने यहाँ पे देखा। और अभी अभी हमने डिस्कस किया Pipelines एडवांटेजेस और three important networks of pipeline transportation. समझे इतना? चलिए अब स्टार्ट करते हैं Waterways. तो देखिए लिखा है कि हमारा कंट्री जो है ना वो एंशिएंट टाइम से ही, काफ़ी पुराने समय से ही एक सी फेयरिंग कंट्री रहा है। सी फेयरिंग का मतलब होता है रेगुलरली ट्रैवलिंग बाई सी। हमारे कंट्री के जो लोग थे वो हमारे कंट्री से बाहर गए हैं, ठीक है, सी के ज़रिए, ताकि क्या कर पाए वो इंडियन कॉमर्स और कल्चर को स्प्रेड कर पाए। तो हम लोग हम लोग जो है वो Waterways से बहुत पहले से ही परिचित है, ठीक है। अब बात करें इसका एडवांटेज क्या क्या है, तो देखिए सबसे पहला है कि water waterways are the cheapest means of transport. ये सबसे पहला एडवांटेज है कि ये काफ़ी सस्ता पड़ता है, ठीक है। दूसरा कि they are most suitable for carrying heavy and bulky goods. अगर आपको इस टाइप के गुड्स को ट्रांसपोर्ट करना है तो Waterways को बेस्ट कंसिडर किया जाएगा, ठीक है। फिर तीसरा, it is a fuel efficient, come fuel लगता है इसमें। और इसको एक अलग पॉइंट में लिख सकते हैं चौथा में कि ये environment friendly mode of transport है, समझे। तो ये सब कुछ एडवांटेजेस हो गया वाटर ट्रांसपोर्ट का। अगर हम बात करें इनलैंड के बारे में, ठीक है, जो समुद्र से दूर है, ओशन से दूर है, तो वो हमारे कंट्री में उसका लेंथ कितना है, साढ़े चौदह हज़ार किलोमीटर है, ठीक है। और इस साढ़े चौदह हज़ार में से five six eight five kilometre ही हम लोग सिर्फ इतना ही लेंथ पे, मतलब मैकेनाइज्ड वेसल्स, जो ऐसे बोट जो मशीन से चलते हैं वो चला सकते हैं, ठीक है।
चलिए, तो ये उतना काम का बात नहीं है, जो ऑनलाइन की है उतना ही आप प्रिपेयर करेंगे। फिर हमारे कंट्री में एक अथॉरिटी है जिसको बोलते हैं inland waterways authority of India, ठीक है। इसको सेटअप किया गया था 1986 में और इसका काम है कि इनलैंड जो Waterways है उसको देखना, मेंटेन करना, मैनेज करना, ठीक है। तो यही जो inland waterway authority of India है ना, इन्होंने कुछ Waterways को नेशनल वाटरवे घोषित करके रखा हुआ है। जैसे हमने पहले देखा था कि कुछ नेशनल हाईवे है उनका नंबरिंग भी किया गया है, उसी तरीके से कुछ नेशनल वाटरवे है, ठीक है। बताइए नेशनल हाईवे को कौन मेंटेन करता था? जो हमने रोड ट्रांसपोर्ट में देखा था, तो इसको मेंटेन करता था central public work department C P W D, ठीक है। तो यहाँ पे नेशनल वाटरवे को कौन मेंटेन करता है? तो inland waterway authority of India maintain करता है, ठीक है। तो देखते हैं कौन सा कौन सा नेशनल Waterways है। तो यहाँ पे पांच नेशनल वाटरवे को डिस्कस किया गया है। ये रहा, सबसे पहला है वो वाटरवे जो गंगा नदी पे बना हुआ है इलाहाबाद और हल्दिया के बीच में। इसका लेंथ है 1620 किलोमीटर, इसको बोला गया है नेशनल वाटरवे नंबर वन, ठीक है। फिर दूसरा बनाया गया है ब्रह्मपुत्र रिवर पे बिटवीन सदिया एंड धुबरी, इसको बोला गया है नेशनल वाटरवे नंबर टू, इसका लेंथ भी आप याद कर लेंगे, ठीक है। फिर तीसरा है west canal, west coast canal पे जो बनाया गया है केरला में, ठीक है। इसको वो नेशनल वाटरवे थ्री बोला गया है और इसका लेंथ है 205 किलोमीटर। मतलब सब आपको याद करने वाला ये मटेरियल है पूरा। तो ज़्यादा अगर याद नहीं होता है आपसे तो कम से कम ये ज़रूर याद कर ले कि कौन सा नदी पे बना हुआ है, ठीक है। तो वन है गंगा पे, टू है ब्रह्मपुत्र पे, थ्री है west coast canal in Kerala पे, ठीक है। फिर चौथा है जो गोदावरी और कृष्णा नदी पे बना हुआ है, ठीक है। और पांचवा है जो महानदी और ब्राह्मणी रिवर से होकर गुजरता है और ईस्ट कोस्ट कैनल को भी कवर करता है, ठीक है। इतना बात आप प्रिपेयर कर लेंगे तो काफ़ी होगा यहाँ से, इसका मैप पॉइंटिंग में कोई यूज़ नहीं है। चलिए आगे मूव कर जाते हैं। फिर आगे इसमें बताया गया है कि ऊपर जो पांच वाटरवे हमने डिस्कस किया उसके अलावा और भी कई सारे इनलैंड Waterways है जहाँ पे काफ़ी अच्छा अमाउंट में ट्रांसपोर्टेशन होता है, ठीक है, और वो सब ये सब है। चलिए फिर आगे देखिए, यहाँ पे लिखा है कि 95% of the country's trade volume is moved by sea. Country का जो, जो भी ट्रेड होता है उसका साइज़ का अमाउंट, क्वांटिटी का अगर कंसिडर करें तो 95% क्वांटिटी का ट्रेड सी के जरिए ही होता है, ठीक है। बाकी बचा हुआ 5% रोड ट्रांसपोर्ट और एयर ट्रांसपोर्ट के थ्रू होता होगा, ठीक है। तो बस इसी के साथ इनलैंड Waterways ख़त्म हो जाता है। अब हम मूव कर जाते हैं अगले Waterways पे, जो कि कौन सा था, ओवरसीज़ ट्रांसपोर्ट जो देखता है, ठीक है, ओशनिक ट्रांसपोर्ट। तो उसका ही यहाँ पे जिक्र किया गया है Major sea ports में, ठीक है। चलिए, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा ध्यान से समझिएगा। लिखा है कि with a long coast line of 7516.6 kilometre. ये कोस्ट लाइन क्या होता है?
तो मतलब कंट्री का वो पार्ट जो मतलब ओशन को टच किया हुआ है उसको कोस्ट लाइन बोलते हैं। फॉर एग्जांपल ये आप मैप देख रहे हैं तो ये ओशन है ब्लू वाला, तो इंडिया का ये सब ये सब पार्ट जो है वो ओशन को टच किया हुआ है, तो इसी को हम लोग बोलते हैं कोस्ट लाइन, ठीक है। इसका लेंथ कितना है अभी हमने देखा seven five one six point six kilometre, ठीक है। तो इतना लंबा जो कोस्ट लाइन है ना, इस पूरे कोस्ट लाइन पे टोटल बारह मेजर पोर्ट्स बने हुए हैं और लगभग दो सौ जो है वो नॉन मेजर पोर्ट्स बने हुए हैं, ठीक है। मेजर पोर्ट्स कौन से कौन से हैं, तो ये जो ग्रीन से हम हाईलाइट किए हैं, कांडला हो गया, मुंबई, जवाहरलाल नेहरू, मरमागांव, ठीक है, न्यू मैंगलोर, ये सब हो गए कुछ मेजर पोर्ट्स। अभी हम डिस्कस करेंगे थोड़ी देर में। चलिए फिर पहले आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ था। यहाँ पे लिखा है कि with a long coast line of इतना kilometre India is dotted with twelve major and two hundred notified non major ports. समझ गए, नॉन मेजर या फिर माइनर या फिर इंटरमीडिएट जो भी बोल लीजिए। बारह मेजर पोर्ट है और दो सौ नॉन मेजर पोर्ट। तो हम लोग अब इसी बारह मेजर पोर्ट को स्टडी करने वाले हैं। टॉपिक समझ गए, Major sea ports. चलिए, तो सबसे पहला जो सी पोर्ट है मेजर में वो है कांडला। पहले सबका नाम देख लेते हैं। सबसे पहले है कांडला। कांडला को हम लोग एक और नाम से जानते हैं जिसको बोला जाता है दीनदयाल पोर्ट, ठीक है। दूसरा मुंबई पोर्ट, तीसरा Jawaharlal Nehru port, fourth Mormugao, fifth New Mangalore, sixth Kochi, seventh Tuticorin, eighth Chennai हो गया, ninth Visakhapatnam, tenth Paradip, eleventh Kolkata और ट्वेल्थ हल्दिया। टोटल बारह हो गए मेजर पोर्ट्स। इन बारह को स्टडी करना है। और ख़ास बात यह है कि आपका मैप पॉइंटिंग में इसी में से आने वाला है, ठीक है, Major sea ports. तो इन बारह का बारह आपको प्रिपेयर नहीं करना है। आप देख पा रहे हैं कि कुछ येलो से हाईलाइट किया है और यहाँ पे आपको ग्रीन हाईलाइट दिखा होगा। तो जो हम येलो से हाईलाइट किए हैं ना, सिर्फ इन्हीं का नाम आपको मैप पॉइंटिंग के लिए तैयार करना है, इन्हीं का लोकेशन आपको याद करना है, ठीक है। और ये जो ग्रीन वाला है ये सिलेबस में लिखा हुआ नहीं था, लेकिन फिर भी इसको याद कर सकते हैं, काफ़ी ईजी है। चलिए, इसके लिए हम अलग से भी वीडियो बना देंगे मैप पॉइंटिंग में, इसमें भी बता दिए। देखिए क्या लिखा है कांडला के बारे में। कांडला जो है वो कहाँ पे है? कच्छ, जो गल्फ ऑफ कच्छ है वहाँ पे लोकेटेड है। इसको इंडिपेंडेंस के बाद बनाया गया था ताकि जो मुंबई पोर्ट है उस पर जो प्रेशर है उस पर थोड़ा कम प्रेशर पड़े, ठीक है। क्योंकि पहले क्या था, जब इंडिया का, इंडिया को जब इंडिपेंडेंस नहीं मिला था, जब इंडिया पाकिस्तान एक ही था, तो इंडिया का जो नॉर्दर्न पार्ट है उसका जो ज़्यादातर सामान कराची पोर्ट के थ्रू हैंडल होता था, जो कि पाकिस्तान में है। लेकिन जब आज़ादी मिल गया, बंटवारा हो गया, तो हमारे पास पोर्ट नहीं है, तो जल्दी से किसको बनाया गया? कांडला पोर्ट को बनाया गया, ठीक है। कांडला पोर्ट को क्या भी बोलते हैं बताइए? दीनदयाल पोर्ट, ठीक है। ये एक टाइप का टाइडल पोर्ट है, मतलब जब समुद्र में पानी बढ़ेगा या फिर घटेगा तो इस पोर्ट में भी पानी बढ़ेगा या फिर घटेगा, ठीक है।
और वही लिखा है कि it caters to the convenient handling of export and import of highly productive granary and industrial belt Jammu Kashmir, Himachal Pradesh, Punjab, Haryana, Rajasthan, Gujarat. जो नॉर्दर्न पार्ट है, आपको पता है ये यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा एग्रीकल्चर किया जाता है, ठीक है, इन सब इलाकों में। तो यहाँ का जो जो भी प्रोडक्ट है वो इस पोर्ट के ज़रिए ही हैंडल होता है। तो इस पोर्ट के ज़रिए एक्सपोर्ट इंपोर्ट हैंडल किया जाता है कांडला पोर्ट। समझे कि नहीं समझे? चलिए इसका लोकेशन भी देख लिया आप मैप में, याद रहेगा। चलिए ये हो गया। मूव करते हैं अगले पोर्ट पे जो कि है मुंबई। तो मुंबई पोर्ट जो है वो सब बिगेस्ट पोर्ट है, ठीक है, with a spacious natural and well sheltered harbour. Harbour का मतलब ऐसा प्लेस जहाँ पे नौका को खड़ा किया जाता है, एंकर किया जाता है, बांधा जाता है, ठीक है। तो ये नेचुरल हार्बर है, मतलब पहले से बना हुआ है ये, चलिए नेचुरली बना हुआ है। फिर एक और पोर्ट है जिसको बोलते हैं Jawaharlal Nehru port, was planned with a view to de decongest the Mumbai port. तो मुंबई पोर्ट में भी काफ़ी भीड़ हो रहा था, तो इसको, इस पर प्रेशर कम करने के लिए जवाहरलाल नेहरू पोर्ट बनाया गया, ठीक है। मैप में देख लेते हैं, ये देखिए इधर पे है मुंबई पोर्ट और उसके काफ़ी करीब एक जवाहरलाल नेहरू पोर्ट बनाया गया ताकि मुंबई पोर्ट पे थोड़ा प्रेशर कम पड़े, ये क्या हो जाए, डीकंजेस्ट हो जाए, समझे, लोकेशन याद रहेगा। चलिए आप इस मैप को भी देख सकते हैं, इसमें थोड़ा क्लियर इमेज है सारा पोर्ट्स का, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर अगला पोर्ट है मर्मागांव पोर्ट, ठीक है, जो कि है गोवा में, ठीक है। ये premier iron ore exporting port है ऑफ द कंट्री, मतलब ज़्यादातर आयरन ओर जो है उसको इसी पोर्ट के जरिए एक्सपोर्ट किया जाता है, समझे। लगभग 50% of countries iron ore export इसी पोर्ट के जरिए होता है, समझे। ये इसका खास बात हो गया। मर्मागांव कहाँ पे देख लेते हैं, ये रहा जवाहरलाल नेहरू के बाद मर्मागांव गोवा में है, समझे। गोवा छोटा सा स्टेट, यहीं पे है मर्मागांव। फिर यहाँ पे आप एक चीज़ और समझिए थोड़ा डायरेक्शन के बारे में। देखिए ये होता है नॉर्थ डायरेक्शन, ये होता है साउथ, और ये होता है ईस्ट डायरेक्शन, और ये होता है वेस्ट डायरेक्शन, ठीक है। तो कोस्ट का जो ये पार्ट है इसको कौन सा कोस्ट बोलेंगे हम लोग, बोलेंगे वेस्टर्न कोस्ट है ये, ठीक है। इसको कौन सा कोस्ट बोलेंगे बताइए, इसको बोलेंगे ईस्टर्न कोस्ट, ठीक है। फिर इसके अलावा एक बार फिर से बनाते हैं, नॉर्थ साउथ और ईस्ट और वेस्ट, ठीक है। जो यहाँ का जो पार्ट है इसको हम लोग क्या बोलेंगे, ये साउथ में भी है और वेस्ट में भी है, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलेंगे साउथ वेस्ट कोस्ट भी बोल सकते हैं इसको। उसी तरीके से ये पार्ट को क्या बोल सकते हैं, साउथ ईस्ट कोस्ट भी बोल सकते हैं, समझे कि नहीं समझे। चलिए तो ये सब टर्म आप समझ के रखिए, अभी यूज़ होने वाला है। और अभी तक हमने क्या क्या पढ़ लिया, सबसे पहले हमने कांडला पोर्ट को पढ़ा, एक पैटर्न भी आप ऑब्जर्व कीजिए, कांडला फिर मुंबई हो गया, फिर जवाहरलाल नेहरू हो गया, फिर मर्मागांव हो गया, ठीक है, अभी हमने पढ़ा। अब हम किसको पढ़ने वाले हैं, न्यू मैंगलोर को पढ़ने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद किसको पढ़ेंगे, कोची को पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए तो ये देखिए यहाँ पे लिखा है न्यू मैंगलोर, ठीक है। ये भी पोर्ट जो है लोकेटेड है कर्नाटका में और इसके ज़रिए भी जो एक्सपोर्ट ऑफ आयरन ओर है वो किया जाता है, ठीक है। कुदेरमुख माइन से जो आयरन ओर निकलता है उसको एक्सपोर्ट इस पोर्ट के जरिए किया जाता है मेनली। चलिए, तो ये हो गया कवर, लोकेशन हमने देख ही लिया, कर्नाटका में है। अगला पोर्ट है कोची। कोची कहाँ पे लोकेटेड है? Extreme south western port. South western समझ गए क्या है, ठीक है। Located at the entrance of a lagoon with a natural harbour. आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, इसको लगून बोलते हैं, ठीक है। इसमें नमकीन पानी पाया जाता है और इस शेप का है। तो इस लगून का जो इंट्रेंस है, जहाँ से एंटर करेंगे वहीं पे ये पोर्ट लोकेटेड है और यहाँ का भी जो हार्बर है वो नेचुरल है, ठीक है। फिर आगे मूव करें, अब हम जो वेस्टर्न साइड का जितना भी पोर्ट था वो कवर कर चुके हैं, है ना। ये कांडला हो गया, मुंबई हो गया, जवाहरलाल नेहरू हो गया, मरमागांव हो गया, न्यू मैंगलोर हो गया, कोची हो गया। अब हम मूव कर जाते हैं ईस्टर्न साइड में। तो साउथ ईस्टर्न में सबसे पहला कौन सा है? टूटीकोरिन। इसको कवर करते हैं, उसके बाद चेन्नई पे आ जाएंगे। देखिए ये रहा। Moving along the east coast में अगर हम मूव करें तो एक्सट्रीम साउथ ईस्टर्न पोर्ट हमें कौन सा मिले, मिलता है? टूटीकोरिन मिलता है, ठीक है। तमिलनाडु में है ये। ये भी एक नेचुरल हार्बर है और इसका एक खास बात यह है कि ये काफ़ी लार्ज वैरायटी ऑफ कार्गोज को हैंडल करता है। यहाँ तक कि हमारे जो नेबरिंग कंट्रीज़ है श्रीलंका और मालदीव्स, यहाँ के भी सामान इस पोर्ट के ज़रिए हैंडल होते हैं, ठीक है। चलिए अगला पोर्ट है चेन्नई। चेन्नई का खास बात यह है कि ये ओल्डेस्ट आर्टिफिशियल पोर्ट है हमारे कंट्री का और मुंबई के बाद ये सेकंड नंबर पे आता है वॉल्यूम ऑफ ट्रेड और कार्गो के मामले में, ठीक है। सबसे ज़्यादा ट्रेड इसी पोर्ट के जरिए होता है मुंबई के बाद। अगला पोर्ट है विशाखापट्टनम। इसका खास बात है कि ये deepest land locked and well protected port है, ठीक है। लैंड लॉक्ड है मतलब चारों तरफ से ज़मीन से घिरा हुआ ही है, ठीक है, बीच में पानी है। फिर इसको बनाया गया था आयरन ओर को एक्सपोर्ट करने के लिए, ठीक है। अगला पोर्ट है पारादीप पोर्ट, ये ओडिशा में लोकेटेड है। इसका भी स्पेशलाइजेशन यही है कि ये भी आयरन ओर को एक्सपोर्ट करता है, ज़्यादातर यही करते हैं, ठीक है। फिर अगला है कोलकाता पोर्ट। ये एक इनलैंड रिवराइन पोर्ट है। इनलैंड मतलब समुद्र, समुद्र से दूर बना हुआ है और रिवराइन पोर्ट मतलब नदी पे ये बेस्ड, नदी पे बना हुआ है, ठीक है। कौन सा नदी से पानी मिलता है इसको? हुगली रिवर से, ठीक है। फिर देखिए this port serves a very large and rich hinterland of Ganga Brahmaputra basin. तो ये जो गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन है, ठीक है, यहाँ के जितने भी एक्सपोर्ट, जो भी सामान का जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता है वो इसी पोर्ट के जरिए होता है, ठीक है। काफ़ी बड़े इलाकों को सर्व करता है ये। फिर बीइंग अ टाइडल पोर्ट, ये भी एक टाइडल पोर्ट है। It requires constant dredging of Hooghly. हमें पता है हुगली नदी से इसको पानी मिलता है तो कांस्टेंट ड्रेजिंग करना पड़ता है हुगली का। मतलब ये अगर नदी है मान लीजिए तो इसमें नीचे में अगर मिट्टी वगैरह जम जाता है तो मिट्टी वगैरह को हटाना पड़ता है, ठीक है। इसी को हटाने, इसी हटाने को ड्रेजिंग बोलते हैं, समझे। चलिए और लास्ट एक मेजर पोर्ट है हल्दिया पोर्ट, ठीक है। इसको भी as a subsidy, subsidiary port बनाया गया था, मतलब कोलकाता पोर्ट पे बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ गया था, प्रेशर को रिलीव करने के लिए हल्दिया पोर्ट को बनाया गया, ठीक है। लोकेशन अगर हम देखना चाहें यहाँ पे तो देख सकते हैं, ये रहा, अ, ये रहा, अ, सबसे पहले हमने देखा चेन्नई, फिर ये रहा विशाखापट्टनम और ये रहा पारादीप, फिर यहाँ पे कोलकाता और हल्दिया पोर्ट, समझे, काफ़ी करीब करीब है। यहाँ पे भी हमने देखा था कि मुंबई पे प्रेशर कम करने के लिए जवाहरलाल नेहरू को बनाया गया, कोलकाता पे प्रेशर कम करने के लिए हल्दिया पोर्ट को बनाया गया। तो इस मैप में जो भी हम ग्रीन से हाईलाइट कर रखे हैं, जो 10, अ, मेजर पोर्ट्स है, वो आपको उसका लोकेशन याद कर लेना है अच्छे से कि कौन सा किस स्टेट में। यहाँ से आपका मैप पॉइंटिंग में भी क्वेश्चन बनेगा। ऐसे हम अलग से वीडियो बनाएंगे मैप पॉइंटिंग के लिए, लेकिन इस चैप्टर के लिए आप यहाँ से भी तैयार कर सकते हैं कि ये जो ग्रीन से हाईलाइट किया हुआ है ये सब आप मैप पॉइंटिंग के लिए तैयार करेंगे, ठीक है। चलिए, अभी तक आपने जो भी बहुत सारा मैप देखा है इस चैप्टर में, तो वहाँ से मैप पॉइंटिंग में क्वेश्चन नहीं बनेगा, ठीक है, ये इससे बनेगा। आगे हम इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स भी पढ़ेंगे, उससे भी क्वेश्चन बनेगा। चलिए, तो इसी के साथ जो था वाटर ट्रांसपोर्ट वो ख़त्म होता है। हमने लैंड ट्रांसपोर्ट और वाटर ट्रांसपोर्ट कवर कर लिया। अब कौन सा बच गया? एयर ट्रांसपोर्ट, Airways, ठीक है। चलिए अब हम मूव कर जाते हैं अगले मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट पे, जो कि है Airways, ठीक है। देखिए, सबसे पहला पॉइंट है कि जो एयर ट्रैवल है ये फास्टेस्ट है, मोस्ट कंफर्टेबल है और प्रेस्टीजियस मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट है। प्रेस्टीजियस मतलब इसमें ट्रैवल करना एक शान का बात होता है, हर कोई इसमें ट्रैवल करना अफोर्ड नहीं कर सकते, ठीक है। मतलब जो पैसे वाले लोग होते हैं, बड़े लोग होते हैं, वही इसमें ट्रैवल करते हैं, समझे इतना। ये पहला एडवांटेज हो गया। दूसरा, it can cover very difficult terrains like high mountains, dreary deserts, dense forest and also long oceanic stretches with great ease. कैसा भी ज़मीन हो उसको काफ़ी ईजिली से ये कवर कर लेता है, भले ही वो ज़मीन में पहाड़ हो, डेजर्ट हो, फॉरेस्ट हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ओशन हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, सभी को काफ़ी आसानी से कवर कर लेता है, क्योंकि ये तो पता है हमें बाई एयर ट्रैवल करता है ये, ठीक है। तो यही रीज़न है कि हम लोग, अ, हमारे कंट्री का जो नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट है ना, यहाँ पे हम लोग एयर ट्रैवल प्रीफर करते हैं। ये नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट काफ़ी ख़तरनाक है, यहाँ पे कई सारे बिग रिवर्स है, डाइसेक्टेड रिलीफ है, डेंस फॉरेस्ट है, फ्रीक्वेंट फ्लड्स होता रहता है, इंटरनेशनल बॉर्डर्स है, ठीक है। अगर यहाँ पे एयर ट्रांसपोर्ट यूज़ नहीं करेंगे तो, अ, रोड या फिर रेलवे का भरोसे रहेंगे तो काफ़ी मुश्किल होगा, यहाँ पे टाइम कंज्यूम होगा और पॉसिबल भी नहीं होगा, ठीक है। इसलिए हम लोग नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में ट्रैवल करने के लिए एयर ट्रैवल को प्रीफर करते हैं, समझे कि नहीं। तो air travel has made access easier इस पार्ट में, समझे। इसके ऊपर क्वेश्चन बनता है।
तो आगे देखिए, इन सब के अलावा Airways का और भी कई सारा एडवांटेज है। सबसे पहला तो ये है कि ये जो वर्ल्ड के अलग अलग कॉन्टिनेंट है उसको काफ़ी इजीली कनेक्ट कर दिया है और इससे जो पूरा वर्ल्ड है वो एक ग्लोबल विलेज बन चुका है, ठीक है। तो एक पॉइंट आप ये भी यहाँ पे लिख सकते हैं खाली स्पेस में कि it also connects countries of different continents making earth a global village, समझे, ये पॉइंट आप ऐड कर लीजिए। फिर इसके अलावा जो हाईली पेरिशेबल गुड्स होते हैं जिनका हाई वैल्यू होता है उनको ट्रांसपोर्ट करने में Airways काफ़ी यूज़फुल होता है, ठीक है। तो आप एक पॉइंट और भी लिख सकते हैं यहाँ पे कि it is suitable for transporting fruits, vegetables और high value goods like costly drugs and sophisticated machines in desired time frame, ठीक है। कम समय में जो हाई वैल्यू गुड्स है या फिर कोई मेडिसिन है उसको पहुंचाना हुआ तो हम लोग एयर ट्रांसपोर्ट का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा एक और एडवांटेज आप लिख सकते हैं यहाँ पे कि it is very useful at the time of natural और any other calamities for saving people और supplying goods of their basic requirements immediately. कोई कैलेमिटी आ गया तो एयर ट्रांसपोर्ट का यूज़ करके हम लोग लोगों को बचा सकते हैं या फिर कोई सामान पहुंचा सकते हैं। आप देखिए होंगे कि इंडिया में भी कई बार फ्लड आता है या फिर कोई भी नेचुरल कैलेमिटी होता है तो हेलीकॉप्टर्स के जरिए सामान पहुंचाया जाता है, ठीक है। तो ये भी तीन आप एडवांटेज लिख लीजिए, क्वेश्चन में आता है, अभी बताएंगे क्वेश्चन कैसा आएगा। चलिए उससे पहले कुछ और पॉइंट्स देख लेते हैं। हमारे कंट्री में जो एयर ट्रांसपोर्ट है उसको नेशनलाइज किया गया था 1953 में, ये एक फैक्ट है, आप याद कर लीजिए। जो एयर इंडिया है वो हमारे कंट्री में डोमेस्टिक और इंटरनेशनल एयर सर्विसेज प्रोवाइड करता है, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट बात स्टार्ट होता है यहाँ से, Pawan Hans helicopter service limited से, ठीक है। सबसे पहला बात यह है क्या पवन हंस हेलीकॉप्टर लिमिटेड, तो ये एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग है जो कि हेलीकॉप्टर सर्विस प्रोवाइड करता है, ठीक है, इतना समझे। अब ये हेलीकॉप्टर सर्विस किसको प्रोवाइड करता है, तो सबसे पहला to oil and natural gas corporation, इनको प्रोवाइड करता है इन इट्स ऑफशोर ऑपरेशन। जो समुद्र किनारे जब ड्रिलिंग होता है तो यहाँ पे हेलीकॉप्टर सर्विस ये Pawan Hans helicopters limited provide करते हैं, ठीक है। इसके अलावा इनका या और किसको हेलीकॉप्टर सर्विस प्रोवाइड करते हैं, to inaccessible areas and difficult terrains like the north eastern states and the interior parts of Jammu and Kashmir, Himachal Pradesh, Uttarakhand. यहाँ पे जो जहाँ पे डिफ़िकल्ट टेरेन्स है, ठीक है, और जहाँ पे पहुँचा नहीं जा सकता है ईजिली, वहाँ पे भी ये लोग हेलीकॉप्टर सर्विस प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो ये पवन हंस हेलीकॉप्टर्स लिमिटेड ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप तैयार कर लेंगे, क्वेश्चंस इसके ऊपर बनता है, अभी बताएंगे। पहला पॉइंट आप याद रखेंगे कि ये हेलीकॉप्टर सर्विस प्रोवाइड करता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग है, इसको प्रोवाइड करता है। और जो इनएसेसिबल और डिफ़िकल्ट टेरेन्स है जैसे कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स और जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, इसको प्रोवाइड करता है, ठीक है। इतना बात आप तैयार रखेंगे यहाँ से। फिर इसके अलावा एयर ट्रैवल का एक डिसएडवांटेज भी है। डिसएडवांटेज यही है कि कॉमन पीपल के रीच में नहीं है ये, ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, तो ये इसका एक डिसएडवांटेज है, ठीक है।
सिर्फ नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में चूँकि यहाँ पे काफ़ी डिफ़िकल्ट टेरेन है, उस वजह से यहाँ पे स्पेशल प्रोविजंस लाया गया है जिससे कि जो कॉमन पीपल है वो भी ये एयर ट्रैवल को यूज़ कर पाए, ठीक है। बस इतना ही पॉइंट यहाँ से आपको जानना था। छोटा सा टॉपिक है लेकिन क्वेश्चंस काफ़ी अच्छा अच्छा बनता है यहाँ से। चलिए बात करते हैं क्वेश्चंस पे। सबसे पहला क्वेश्चन आपसे पूछेंगे कि write four merits of air travel, also mention any two demerits of air transport. चार मेरिट बताना है और दो डीमेरिट बताना है, बता पाएंगे? सबसे पहला मेरिट तो ये आप लिख देंगे फास्टेस्ट, कंफर्टेबल, प्रेस्टीजियस, ठीक है। दूसरा मेरिट ये होगा कि ये डिफ़िकल्ट टेरेन्स को कवर कर लेता है। तीसरा मेरिट आप लिख सकते हैं ये पॉइंट कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स जो स्टेट्स है वहाँ पे ये एक्सेस प्रोवाइड करता है। इसके अलावा जो हम आपको यहाँ पे तीन चार पॉइंट बताए थे वो भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए, और डीमेरिट्स का अगर बात करें तो डीमेरिट्स, पहला डीमेरिट हमने यहाँ पे देखा था कि ये काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव है, कॉमन पीपल इसको अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, ठीक है। और नंबर दूसरा डीमेरिट आप लिख सकते हैं कि बैड वेदर में ये उतना अच्छे से काम नहीं करता है, ठीक है। तो दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछेंगे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के बारे में। ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है यही क्वेश्चन आपको दे देंगे। पूछेंगे कि why is air travel preferred in the north eastern states, give reason. क्यों यहाँ पे प्रीफर करते हैं? क्योंकि जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है यहाँ पे ये सब प्रॉब्लम्स है, ठीक है। बड़े नदियाँ है, डाइसेक्टेड रिलीफ है, dense forest, frequent flood, international frontier, ये सब प्रॉब्लम्स है, जिस वजह से हम यहाँ पे रोड ट्रांसपोर्ट या फिर रेलवे ट्रांसपोर्ट को यूज़ नहीं कर सकते और, और यूज़ भी करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होगा और टायरिंग होगा, ठीक है। इसीलिए यहाँ पे एयर ट्रैवल को प्रीफर किया जाता है और इसीलिए गवर्नमेंट गवर्नमेंट ने भी कुछ स्पेशल प्रोविजंस दिया हुआ है कि लोग यहाँ के जो कॉमन पीपल है वो भी सस्ते रेट में यहाँ पे एयर ट्रैवल को यूज़ कर पाए, ठीक है। कहाँ पे? नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपसे बनेगा पवन हंस के बारे में। आपसे पूछेंगे कि what are Pawan Hans services, write two purposes for which these services are used. तो पवन हंस हेलीकॉप्टर्स लिमिटेड क्या है? ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग है जो हेलीकॉप्टर सर्विस प्रोवाइड करता है, ठीक है। और दो पर्पस बताएंगे, तो हेलीकॉप्टर सर्विस इसको प्रोवाइड करता है और नंबर टू इसको प्रोवाइड करता है। समझे इतना? चलिए, तो ये हो गया एयर ट्रैवल का थ्योरी पार्ट। अब इसमें से मैप से भी क्वेश्चन बनता है। चलिए देख लेते हैं मैप में क्या क्या तैयार करना है। आपको कुछ इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स का नाम याद करना है, ठीक है। टोटल छः है, छः मैप पॉइंटिंग में पूछे जाएंगे। सबसे पहला इंटरनेशनल एयरपोर्ट है अमृतसर में, जिसका नाम है राजा सांसी, ठीक है। जहाँ पे आप एरोप्लेन का साइन देख रहे हैं वही एग्जैक्ट लोकेशन है इस एयरपोर्ट का, ठीक है।
तो ये पहला आप तैयार करेंगे। दूसरा हो जाएगा दिल्ली में। दिल्ली में कौन सा एयरपोर्ट है? तो इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट दिल्ली में है, इस लोकेशन पे, ठीक है। एग्जैक्ट पॉइंट आप नोट डाउन करेंगे। उसके बाद अगला है कोलकाता में नेताजी सुभाष चंद्र बोस एयरपोर्ट, ये रहा यहाँ पे इसका लोकेशन। फिर इसके बाद फोर्थ नंबर मुंबई में है छत्रपति छत्रपति शिवाजी एयरपोर्ट यहाँ पे। फिर हैदराबाद में है राजीव गांधी एयरपोर्ट, यहाँ पे जो एरोप्लेन का साइन दिया है वहाँ पे लोकेशन होगा। और अगला है चेन्नई में मीनमबक्कम, ठीक है, यहाँ पे ये। तो ये छः एयरपोर्ट का लोकेशन आपको याद रखना है और नाम भी याद रखना है, ठीक है, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। और कौन सा किस स्टेट में है ये भी तो पता ही चल रहा है। ये कौन सा स्टेट हो गया? पंजाब हो गया। उसके बाद ये तो पता ही है दिल्ली है। उसके बाद ये है वेस्ट बंगाल। फिर ये कौन सा स्टेट में आ गया? ये आपका आ गया महाराष्ट्र में। ये कौन सा स्टेट है? तेलंगाना। और फिर ये कौन सा स्टेट है? ये है आपका तमिलनाडु, ठीक है। चलिए इतना चीज़ आप प्रिपेयर करेंगे यहाँ से। तो ये ख़त्म हो गया Airways, और Airways के साथ साथ जो हमारा पूरा ट्रांसपोर्ट सेक्शन था एक लाइफलाइन, वो ख़त्म हो गया। अगर हम पूरे चैप्टर को समराइज़ करें यहाँ पे, तो चैप्टर का नाम क्या है? Lifelines of national economy, ठीक है। लाइफलाइंस हमें पता है कितने हैं यहाँ पे, तीन। एक है ट्रांसपोर्ट, दूसरा है Communication और तीसरा है ट्रेड, ठीक है। ट्रांसपोर्ट हमने ख़त्म किया है। ट्रांसपोर्ट में हमने क्या क्या पढ़ा? ट्रांसपोर्ट तीन टाइप के होते हैं, लैंड ट्रांसपोर्ट, वाटर ट्रांसपोर्ट और एयर ट्रांसपोर्ट, ठीक है। लैंड ट्रांसपोर्ट भी तीन टाइप का है, एक हो गया Roadways, एक हो गया रेलवे और एक हो गया पाइपलाइन, ठीक है। सबको हमने स्टडी कर लिया। Waterways दो टाइप का, एक था इनलैंड Waterways और एक था ओशनिक या फिर ओवरसीज़, ठीक है, ये भी कवर हो गया। और Airways दो टाइप का, डोमेस्टिक और इंटरनेशनल। तो इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स का हमने नाम देख लिया और डोमेस्टिक वाले में एडवांटेज डिसएडवांटेज, पवन हंस, ये सब देखा हमने, ठीक है, जो Airways अभी हमने ख़त्म किया। तो ये पूरा कवर हो चुका है, काफ़ी बड़ा टॉपिक था। अब हम कवर करेंगे Communication, ये छोटा सा टॉपिक है, उसके बाद ट्रेड, ठीक है, चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं Communication को। तो अगला टॉपिक है ये रहा Communication. इसमें लिखा है कि हम ह्यूमंस जब से अर्थ में आए हैं तब से हम लोग अलग अलग मीन्स ऑफ Communication यूज़ करते रहे हैं, ठीक है। लेकिन जैसे जैसे वक्त के साथ डेवलपमेंट हुआ है उसके साथ साथ चेंजेस आया है। आज के इस मॉडर्न टाइम में काफ़ी ज़्यादा चेंज हो गया है मीन्स ऑफ Communication, ठीक है। आज के टाइम पे हम लंबे डिस्टेंस Communication कर सकते हैं without any physical movement of the communicator या फिर रिसीवर। बिना कहीं जाए कुछ भेजे हम लोग डायरेक्ट Communication कर सकते हैं।
तो मीन्स ऑफ Communication यहाँ पे दो टाइप को बताया गया है, एक होता है पर्सनल Communication और एक होता है मास Communication, ठीक है। पर्सनल Communication नाम से ही समझ में आ रहा है, ये पर्सन टू पर्सन बात होता होगा यहाँ पे, और मास या फिर ऑर्गेनाइजेशन टू ऑर्गेनाइजेशन भी होता होगा। और मास Communication मतलब एक पर्सन मैसेज दे रहा है या फिर एक ऑर्गेनाइजेशन मैसेज दे रहा है, एक जगह से मैसेज आता है और ये मैसेज जो है कई सारे लोगों को पहुँच जाता है, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं मास Communication, समझे। पर्सनल Communication के अंदर दो चीज़ आते हैं, एक आपका हो गया पोस्टल सर्विस और एक आपका हो गया टेलीफोन सर्विस, समझे कि नहीं। और मास Communication के अंदर आपका आता है टेलीविज़न, रेडियो, ठीक है। कोई एक प्रोग्राम के जरिए कई सारे लोगों को मैसेज पहुंचा दिया जाता है इसमें। रेडियो के थ्रू भी कोई एक प्रोग्राम हुआ, कई सारे लोग उसको सुन लिए, सबको मैसेज पहुंच गया, इसको बोलते हैं मास Communication, समझ रहे हैं। उसी तरीके से प्रेस है, फिल्म है, ये सब मास Communication का एग्जाम्पल है, समझे। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग पर्सनल Communication को। पर्सनल Communication में हम क्या बोले, कौन सा दो चीज़ आता है, एक होता है पोस्टल सर्विस और एक होता है टेलीफोन सर्विस। स्टार्ट करते हैं पोस्टल सर्विस से। देखिए, the Indian postal network is the largest in the world, सबसे बड़ा पोस्टल नेटवर्क इंडिया का ही है। इंडिया क्या क्या, इंडिया पोस्ट क्या क्या हैंडल करता है, तो पार्सल्स हो गया, as well as personal return जो लेटर होता है वो उसको भी हैंडल करता है। अब जो जितने भी मेल्स है उसको दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, एक होता है फर्स्ट क्लास मेल और एक होता है सेकंड क्लास मेल, ठीक है। पोस्ट में फर्स्ट क्लास मेल में क्या आते हैं, कार्ड्स और एनवलप्स। ये जो कार्ड्स और एनवलप्स है ये फर्स्ट क्लास मेल में आते हैं, ठीक है, इनको फर्स्ट क्लास कंसीडर किया जाता है। और ऐसे मेल्स को एयरलिफ्ट, ठीक है, Airways के थ्रू अलग अलग स्टेशन में भेजा जाता है, जिसमें लैंड और एयर दोनों कवर होते हैं, ठीक है। इन दोनों मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट को यूज़ किया जाता है इसमें फर्स्ट क्लास मेल को डिलीवर करने के लिए, समझे। और दूसरा जो है सेकंड क्लास मेल, इसमें क्या क्या आता है, बुक्स हो गया, पार्सल्स हो गया, रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर्स, पीरियोडिकल्स, ये सब सेकंड क्लास मेल में आते हैं और इनको सरफेस मेल के थ्रू भेजा जा, भेजा जाता है। इनको एयरलिफ्ट नहीं करवाया जाता है, इनको लैंड और वाटर ट्रांसपोर्ट के थ्रू ही भेजा जाता है, समझे। और जबकि फर्स्ट क्लास मेल था, इसको प्रायोरिटी देते हुए एयरलिफ्ट, Airways का भी इस्तेमाल करके इसको डिलीवर किया जाता है, समझे। तो एग्जाम में आपसे डिफरेंस पूछ लेंगे, बोलेंगे distinguish between first class mail and second class mail. तो आपको इसमें लिखना है कि फर्स्ट क्लास मेल में क्या आते हैं, कार्ड्स और इन्वेलप। इसमें लिखेंगे इसमें क्या आते हैं, तो book, packets, registered newspaper, periodicals, पहला पॉइंट में आप ये लिख देंगे। और दूसरा डिफरेंस लिखेंगे कि इनको एयरलिफ्ट करवाया जाता है और लैंड और एयर का यूज़ करके डिलीवर किया जाता है। और सेकंड, सेकंड क्लास मेल को इनको सरफेस मेल के थ्रू ही पहुंचाया जाता है, कवरिंग लैंड और वाटर ट्रांसपोर्ट, समझे। दो पॉइंट का डिफरेंस लिख देंगे। फिर आगे एक क्वेश्चन यहाँ पे भी बनता है, इसके ऊपर पर्सनल Communication और मास Communication के ऊपर। आपसे पूछेंगे कि write two types of means of Communication, तो एक होगा पर्सनल Communication और एक होगा मास Communication. फिर इसी क्वेश्चन में ऐड करेंगे कि give two examples of each, दोनों का दो दो एग्जाम्पल देना है। तो पर्सनल Communication का दो एग्जाम्पल क्या है, पोस्टल सर्विस और टेलीकॉम सर्विस। इसका दो एग्जाम्पल यहाँ पे बहुत सारा है, टेलीविज़न, रेडियो, प्रेस, फिल्म्स, कोई भी दो दे सकते हैं आप, समझे। चलिए, तो हम अभी पोस्टल पढ़ रहे थे, पोस्टल में हमने ये पढ़ा first class mail, second class mail, और आगे कंटिन्यू करते हैं पोस्टल वाले को। देखिए लिखा है कि इंडिया पोस्ट में क्विक डिलीवरी ऑफ मेल्स करने के लिए कई सारे जो बड़े-बड़े टाउन्स और सिटीज़ है वहाँ पे सिक्स मेल चैनल्स बनाया गया है, ठीक है। ये क्या है देखिए, दे आर कॉल्ड, एक है राजधानी चैनल है और एक है मेट्रो चैनल, एक है ग्रीन चैनल, एक है बिजनेस चैनल, एक है बल्क मेल चैनल और एक है पीरियोडिकल चैनल। ये चैनल का यूज़ क्या है कि इस चैनल के थ्रू एक, एक पर्टिकुलर टाइप के जो लेटर्स है उनको एक जगह सॉर्ट किया जाता है और फिर उनको डिलीवर किया जाता है। फॉर एग्जांपल मान लीजिए कोई लेटर दिल्ली से कोई एक, एक स्टेट कैपिटल में भेजना है, ठीक है, तो ये लेटर किस कैटेगरी में आ जाएगा, राजधानी चैनल के कैटेगरी में आ जाएगा, ठीक है। और इसको प्रायोरिटी बेसिस पे जो भी लेटर है उसको इस कैटेगरी में डाला जाएगा और जल्दी से भेजा जाएगा, ठीक है। राजधानी चैनल में मतलब वो सब लेटर्स जो दिल्ली से छः स्टेट कैपिटल को कनेक्ट करते हैं वो सब लेटर्स इस कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। फिर एक हो गया मेट्रो चैनल, वो लेटर्स जो मेट्रो सिटीज़ में जा रहे हैं, कोलकाता हो गया, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, ठीक है। मेट्रो सिटीज़ में अगर कोई लेटर जा रहा है तो वो इस चैनल को बिलोंग करेगा और जितने भी मेट्रो सिटीज़ वाले चैनल है वो सब इस कैटेगरी में आ जाएंगे, ठीक है। उसको इस रास्ते के थ्रू डिलीवर किया जाएगा, समझे। फिर ग्रीन चैनल ये लोकल लेटर्स को हैंडल करता है। बिजनेस चैनल में बिजनेस जो मेल्स होते हैं उसको डील किया जाता है। फिर बल्क मेल चैनल्स में, इसमें बल्क में जो लेटर्स जाते हैं कम दाम में उसको यहाँ पे डिलीवर किया जाता है। पीरियोडिकल में जो न्यूज़पेपर हो गए, मैगजीन्स हो गए, उनको इन सब के थ्रू डिलीवर किया जाता है, ठीक है। तो इन सब का छः का नाम आपको अच्छे से याद होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बनता है इसके ऊपर। आपसे पूछेंगे कि name the mail channels which were introduced by the Indian postal network to facilitate quick delivery of mails. तो वो छः मेल चैनल्स कौन से हैं, ये सिर्फ आपका नाम, आपको नाम याद कर लेना है यहाँ पे, ठीक है। और ये बनाने का पर्पस क्या है, तो आपको लिखना पड़ेगा to facilitate quick delivery of mails in large towns and cities, ठीक है। चलिए, तो हम अभी पढ़ क्या रहे थे, हम पढ़ रहे थे पर्सनल Communication. दो टाइप का होता है, postal service, telecom service. Postal service के बारे में हमने ये सब पॉइंट्स देखा। पोस्टल सर्विस खत्म हो गया, अब स्टार्ट करते हैं टेलीकॉम सर्विस। और ये मैप तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पूरे चैप्टर से मैप वर्क सिर्फ इसी मैप से आएगा। क्या क्या आएगा, जो Major ports हो गए, सी पोर्ट और एयरपोर्ट, जो जो मार्क किया हुआ है उतना आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। और कुछ मैप में तैयार नहीं करना है चैप्टर से।
चलिए स्टार्ट करते हैं टेलीकॉम सर्विस। तो देखिए लिखा है कि India has one of the largest telecom network in Asia. Very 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 important. Exam में आपको यही लाइन दे देंगे और बोलेंगे इसको जस्टिफाई कीजिए कि कैसे इंडिया में लार्जेस्ट टेलीकॉम नेटवर्क है। तो देखिए हमें पता है कि इंडिया का जो अर्बन प्लेसेस है वहाँ पे तो टेलीकॉम नेटवर्क्स अच्छा खासा डेवलप है ही, तो इसको छोड़ के जो विलेजेस है वहाँ का more than two third part जो है वो एस टी डी यानी सब्सक्राइबर ट्रंक डायलिंग से कवर हो चुका है। यहाँ पे ये सर्विस आ चुका है more than two third village में, ठीक है। ये पहला फैक्ट है जिसके तहत हम बोल सकते हैं कि इंडिया में अच्छा खासा टेलीकॉम नेटवर्क डेवलप्ड है, ठीक है। इसके अलावा in order to strengthen the flow of information from the grassroots to the higher level, the government has made special provision to extend 24 hours steady facility to every village in the country. Government ने स्पेशल प्रोविजंस लाए हैं जिसके थ्रू हर विलेजेस में 24 आवर STD फैसिलिटी प्रोवाइड किया गया है, ठीक है। इससे होगा क्या, इससे फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन में हेल्प मिलेगा from grass root level to higher level. जो नीचे के लोकल लेवल गवर्नमेंट है विलेज लेवल पे, वहाँ से इंफॉर्मेशन उसका हायर लेवल को जाएगा और उसका हायर लेवल को इन्फॉर्मेशन फ्लो होगा। ये तभी हो पाएगा जब Communication सिस्टम मजबूत हो। तो इसको मजबूत करने के लिए गवर्नमेंट ने क्या किया है, twenty four hours S T D facility provide किया है हर एक विलेज में, ठीक है। तो there is a uniform rate of S T D facilities all over India, समझ गए। It has made, it has been made possible by integrating the development in space technology with communication technology. Space technology में डेवलपमेंट तो हो ही रहा है, सैटेलाइट्स का अलग अलग डेवलपमेंट किया जा रहा है, और उसके साथ साथ Communication टेक्नोलॉजी, इन दोनों ही टेक्नोलॉजी को जब कंबाइन करते हैं तो टेलीकॉम जो नेटवर्क है वो मजबूत होता है। समझे कि नहीं समझे? चलिए, तो ये इसमें छोटा मोटा फैक्ट्स था, ये सब बात आप याद रखेंगे, ठीक है। इसके ऊपर क्वेश्चन बनेगा, आपसे पूछेंगे कि India has one of the largest telecom networks in Asia और बोलेंगे जस्टिफाई द स्टेटमेंट. तो यहाँ से जो जो हम पॉइंट बोले वो सब पॉइंट आपको समझा देना है, ठीक है। तो इसी के साथ पर्सनल Communication खत्म हो गया। अब स्टार्ट करते हैं मास Communication. मास Communication का सबसे पहला रोल क्या है कि ये प्रोवाइड्स इंटरटेनमेंट। टीवी और रेडियो में अक्सर इंटरटेनमेंट प्रोग्राम आते रहते हैं, तो उसके थ्रू, उसके थ्रू लोगों को इंटरटेनमेंट मिलता है, ये पहला इसका फंक्शन हो गया। और दूसरा इसका फंक्शन है कि ये अवेयरनेस क्रिएट करता है लोगों के बीच में about various national programs and policies. अक्सर हम देखते हैं कि गवर्नमेंट जो योजना है, कोई प्रोग्राम्स है, उसका काफ़ी सारा एडवर्टीजमेंट किया जाता है टीवी पे और रेडियो पे, ठीक है। तो इसके थ्रू लोगों में क्या फैलता है, जागरूकता फैलता है, ठीक है। तो ये दो इंपॉर्टेंट रोल आप याद करेंगे मास Communication का। मास Communication में आते क्या क्या है, तो सबसे पहले मास Communication सुनते ही हमारे मन में आता है रेडियो, फिर आता है टेलीविज़न, फिर न्यूज़पेपर, मैगजीन, बुक्स, फिल्म्स, ये सब मास Communication है, ठीक है, मीन्स ऑफ मास Communication है।
अब स्टार्ट करते हैं एक एक को डिस्कस करना। सबसे पहले रेडियो को डिस्कस करते हैं। रेडियो में एक चैनल है जिसको बोलते हैं ऑल इंडिया रेडियो आकाशवाणी। ये ब्रॉडकास्ट करता है a variety of programs, national language में, रीजनल या फिर लोकल लैंग्वेजेस में, ठीक है, ताकि अलग-अलग लोग इसको समझ पाए, समझे। फिर अब बात करते हैं टेलीविज़न के बारे में। टेलीविज़न में एक चैनल है दूरदर्शन, सरकारी चैनल है, द नेशनल टेलीविज़न चैनल। आप लोग शायद अभी इसको नहीं देखते होंगे, लेकिन हम लोग जब छोटे थे तो इसको काफ़ी देखा करते थे, ठीक है। तो दूरदर्शन के बारे में बताया गया है कि is one of the largest terrestrial networks in the world, ठीक है। It broadcast a variety of programs, entertainment से लेके एजुकेशन से लेके स्पोर्ट्स से लेके कई सारी चीज़ इसमें दिखाया जाता है इस चैनल पे, ठीक है। अच्छा चैनल है ये। चलिए, हमने बात कर लिया रेडियो के बारे में, टीवी के बारे में, ठीक है। रेडियो का प्रोग्राम आकाशवाणी याद रखेंगे, टीवी का जो चैनल है दूरदर्शन वो याद रखेंगे। अब आते हैं न्यूज़पेपर पे। देखिए, इंडिया में large number of newspapers and periodicals publish होते हैं एक साल के अंदर में, ठीक है। They are of different types depending upon their periodicity. तो ये न्यूज़पेपर अलग अलग टाइप के होते हैं, डेली हो गया, मंथली हो गया, क्वार्टरली हो गया, ईयरली हो गया, ठीक है। उसके बेसिस पे पीरियोडिकल्स भी अलग अलग टाइप के होते हैं। तो न्यूज़पेपर हमारे कंट्री में सौ से भी ज़्यादा लैंग्वेजेस में पब्लिश होते हैं, ये बात आप याद रखेंगे। इसके साथ साथ हमारे कंट्री में जो सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ न्यूज़पेपर जो पब्लिश होता है वो हिंदी में होता है, ठीक है। फिर इंडिया इज़ द लार्जेस्ट. अब देखिए, हमने रेडियो देख लिया, टेलीविज़न देख लिया, न्यूज़पेपर देख लिया, अब हम बात करते हैं फिल्म्स के ऊपर, ठीक है। तो India is the largest producer of feature films in the world. Feature films मतलब जो थोड़ा लंबे ड्यूरेशन के होते हैं। फॉर एग्जांपल अभी जो हम नॉर्मल मूवी सब देखते हैं दो तीन ढाई घंटे वाला, वो सब फीचर फिल्म्स है, ठीक है। फिर लिखा है कि it produces short films, video feature films and video short films. तो ये सब चीज़ यहाँ पे प्रोड्यूस होते हैं। और इन सब फिल्म्स को सर्टिफाई कौन करता है, तो एक अथॉरिटी है, the central board of film certification. ये इन सब फिल्म्स को सर्टिफाई, सर्टिफाई करता है कि ये लोगों को दिखाने लायक है कि नहीं, बच्चों पे क्या प्रभाव पड़ेगा उसके बेसिस पे ये जो अथॉरिटी है वो फिल्म्स को सर्टिफिकेशन देते हैं, ठीक है। चलिए, तो इतना चीज़ आप प्रिपेयर करेंगे। अब बात कर लेते हैं क्वेश्चंस कैसा आएगा। यहाँ पे क्वेश्चन आपको यहाँ से पूछेंगे, रेडियो और टेलीविज़न का रोल पूछेंगे। आपसे पूछेंगे कि explain the importance of radio and television as an effective means of mass communication in India. तो रेडियो टेलीविज़न का क्या रोल है वो आप बताएंगे, ठीक है। और फिर छोटा छोटा क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि फिल्म्स को सर्टिफाई कौन करता है, तो ये नाम आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए, इतना ही आपको Communication से प्रिपेयर करना है, काफ़ी होगा इतना। अब आगे मूव करते हैं International trade पे।
अब हम स्टार्ट करते हैं International trade, जो कि आखिरी लाइफलाइन है इस चैप्टर में, ठीक है। देखिए यहाँ पे छोटे छोटे टर्म्स है। सबसे पहले है trade, market, international trade, balance of trade, ये सब टर्म को हमें समझना होगा। इनका डेफिनेशन दिया हुआ है। देखिए लिखा है कि ट्रेड समझते हैं सबसे पहले। लिखा है कि exchange of goods among people या फिर स्टेट्स या फिर countries is referred to as trade. अगर दो पीपल के बीच में या फिर दो स्टेट के बीच में या फिर दो कंट्रीज़ के बीच में एक्सचेंज ऑफ गुड्स अगर हो रहा है, ठीक है, तो वो एक्सचेंज ऑफ गुड्स क्या कहलाएगा, ट्रेड। मतलब ये इसको कुछ दिया और ये इसको कुछ दिया, यही चीज़ कहलाएगी ट्रेड, समझे। और ऐसा प्लेस जहाँ पे ये एक्सचेंज ऑफ गुड्स हो रहा है उस प्लेस को बोलते हैं मार्केट, समझ गए। अब ऐसा नहीं कि मार्केट हमेशा फिजिकली होता हो जैसा हम लोग नॉर्मल मार्केट समझते हैं। आज के टाइम में बहुत सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स है, वहाँ पे भी बायर्स और सेलर्स जो है आपस में इंटरेक्ट कर लेते हैं, एक्सचेंज ऑफ गुड्स वहाँ पे हो जाता है, ठीक है। तो वो ऐप या फिर जो भी प्लेटफॉर्म पे वो एक्सचेंज ऑफ गुड्स हो रहा है वो प्लेटफॉर्म भी मार्केट कहलाएगा। अमेजोन, फ्लिपकार्ट, ये सब मार्केट है, ठीक है। चलिए फिर अगला टर्म है International trade. अगर ट्रेड कोई दो कंट्री के बीच में हो रहा है तो उसको हम लोग बोलते हैं International trade. ऐसा ही एक टर्म हमने इकोनॉमिक्स में भी समझ रखा है, जब हम ग्लोबलाइजेशन चैप्टर पढ़ रहे थे तब हमने वहाँ पे देखा था कि, अ, ट्रेड बिटवीन टू और मोर कंट्रीज़ को क्या कहा जाता है, फॉरेन ट्रेड। यहाँ पे बोला गया है International trade, बात एक ही है, ठीक है। चलिए तो ये टर्म हमने समझ लिया, ट्रेड, मार्केट और International trade. फिर अगला एक टर्म है लोकल ट्रेड। लोकल ट्रेड क्या होता है? Local trade is carried in cities, towns and villages. अगर वो ट्रेड सिटी में या फिर टाउन में या फिर विलेज के अंदर हो रहा है तो वही ट्रेड लोकल ट्रेड कहलाएगा। और स्टेट लेवल ट्रेड नाम से ही समझ में आ रहा है कि अगर दो स्टेट्स के बीच में ट्रेड हो रहा है तो वो कहलाएगा स्टेट लेवल ट्रेड, ठीक है। मतलब सामान जो निकल के जा रहा है वो दूसरे स्टेट में जा रहा है, वहाँ से भी सामान दूसरे स्टेट में आ रहा है, ये कहलाएगा स्टेट लेवल ट्रेड। अब यहाँ पे एक छोटा सा क्वेश्चन बन जाता है, आपसे पूछेंगे कि what is meant by trade, तो ट्रेड का डेफिनेशन आप लिख देंगे ये। फिर आपसे पूछेंगे कि what is the difference between local and state level trade, तो दोनों का डेफिनेशन लिख देना है, ठीक है। उसी तरीके से बहुत सारा क्वेश्चन बनेगा, International trade, मार्केट, ये सबको डिफाइन कीजिए, तो उतना क्वेश्चन हम नहीं बता रहे हैं, आप उसको प्रिपेयर कर लीजिएगा, ठीक है। आगे मूव करें, लिखा है कि advancement of international trade of a country is an index to its economic prosperity. कोई भी कंट्री कितना International trade कर रहा है वो ये बताता है कि वो कंट्री का इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी कितना है, पैसे के मामले में वो कंट्री कितना स्ट्रांग है। जो कंट्री जितना ज़्यादा ट्रेड कर रहा है दूसरे कंट्रीज से, वो कंट्री उतना ही ज़्यादा प्रॉस्पर है, पैसा वाला है, ठीक है। तो इसीलिए हम बोलते हैं कि it is therefore considered the economic barometer for a country. मतलब अगर आपको किसी कंट्री का इकोनॉमिक स्थिति पता करना है तो आप बस ये देख लीजिए कि वो कंट्री किस तरीके से International trade कर रहा है, कितना कर रहा है, ये देख के आप पता बता सकते हैं कि वो कंट्री कितना इकोनॉमिकली प्रॉस्पर है, समझे। चलिए अब हमें बात, हमें एक बात ये भी पता है कि रिसोर्सेज जो है वो स्पेस बाउंड है, कई रिसोर्सेज कोई एक स्पेसिफिक जगह पे ही मिलते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल ऑयल समझ लीजिए, पेट्रोलियम। तो कोई भी कंट्री जो है वो International trade के बिना सर्वाइव नहीं कर सकता है, ठीक है। अब ये ऑयल है, इस वो कंट्री अगर अपने पास ही रखा रह जाए तो इसको पैसा नहीं मिलेगा, फिर बाकी दूसरे कंट्रीज़ को ऑयल नहीं मिलेगा, तो ऐसे देश तो चलेगा नहीं ना, ऐसे करके पूरा वर्ल्ड भी नहीं चलेगा। तो हमें क्या करना पड़ेगा, International trade करते रहना पड़ेगा, क्योंकि कोई एक, कोई कंट्री ऐसा नहीं है जिसके पास सारा रिसोर्सेस है, ठीक है। किसी के पास कुछ रिसोर्स है, किसी के पास कुछ रिसोर्स है, तो इस दोनों को ट्रेड करके आपस में काम चलाना पड़ेगा, समझे। अब है एक टर्म जिसको बोलते हैं बैलेंस ऑफ ट्रेड। जब भी ट्रेड करता है कोई कंट्री तो वहाँ पे क्या होता है, क्या तो ये कंट्री अपना सामान बाहर बेच रहा होगा या फिर कोई दूसरा कंट्री का सामान अपने अंदर ले रहा होगा। तो ये जो कंट्री है ना, ये अगर सामान बाहर भेज रहा है तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक्सपोर्ट बोलते हैं। और यही जो कंट्री है वो अगर सामान अपने अंदर मंगवा रहा है तो इसी को इम्पोर्ट बोलते हैं, समझे। तो ये जो एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट है, इन दोनों को क्या बोलते हैं, कंपोनेंट्स ऑफ ट्रेड बोलते हैं, समझे। और इस एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट का डिफरेंस को ही क्या कहा जाता है, बैलेंस ऑफ ट्रेड। तो balance of trade of a country is the difference between export and import. For example मान लीजिए ये हमारा कंट्री है इंडिया, ये 100 करोड़ का एक्सपोर्ट किया और 70 करोड़ का इम्पोर्ट किया, ठीक है। तो बताइए बैलेंस ऑफ ट्रेड कितना होगा, ये एक्सपोर्ट है और ये इम्पोर्ट है। तो बैलेंस ऑफ ट्रेड क्या होता है, इन दोनों का difference, balance of trade B O T equal to export minus import, यानी 100 माइनस 70 आ जाएगा 30 करोड़, बैलेंस ऑफ ट्रेड हो गया, समझे। एक क्वेश्चन का और जवाब दीजिए। ये मान लीजिए फिर से हमारा ही कंट्री है, हम लोग इस बार, अ, 60 करोड़ का एक्सपोर्ट कर रहे हैं और मान लीजिए 80 करोड़ का इंपोर्ट कर रहे हैं, ये है इंपोर्ट और ये है एक्सपोर्ट। बताइए बैलेंस ऑफ ट्रेड कितना होगा। तो बैलेंस ऑफ ट्रेड क्या होता है, एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट। एक्सपोर्ट है 60, इंपोर्ट है 80। इस बार हम इंपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं तो माइनस ट्वेंटी, ठीक है। इस बार बैलेंस ऑफ ट्रेड क्या में आ गया, नेगेटिव में आ गया। इसका पहले वाले एग्जांपल में 30 करोड़ पॉजिटिव में आया हुआ था। तो नेगेटिव कब आता है, जब इंपोर्ट ज़्यादा हो और एक्सपोर्ट कम हो, और पॉजिटिव कब आता है, जब एक्सपोर्ट ज़्यादा हो और इंपोर्ट कम हो। तो इस सिचुएशन को हम लोग बोलते हैं फेवरेबल और अनफेवरेबल। मतलब अगर कोई कंट्री इंपोर्ट ज़्यादा कर रहा है और एक्सपोर्ट कम कर रहा है, मतलब अगर बैलेंस ऑफ ट्रेड नेगेटिव में आ रहा है तो इसको हम लोग बोलते हैं अनफेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड, समझे। और ये 30 करोड़ वाला जो केस था, यहाँ पे एक्सपोर्ट ज़्यादा था इंपोर्ट कम था, तो इसको बोलते हैं फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड। समझे कि नहीं समझे? नहीं समझे तो अभी समझ में आ जाएगा। यहाँ पे देखिए, लिखा है कि when the value of export exceeds the value of import, अगर एक्सपोर्ट ज़्यादा है इंपोर्ट के मुकाबले में तो उसको बोलते हैं फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड, मतलब हम लोग बाहर सामान बेच बेच के ज़्यादा पैसा कमाए हुए हैं, तो इसको फेवरेबल बोला गया है, ठीक है। वहीं on the contrary if the value of import exceeds the value of export, अगर इंपोर्ट्स का ज़्यादा है वैल्यू एक्सपोर्ट्स के मुकाबले तो वो कहलाएगा अनफेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड, मतलब हम लोग खुद प्रोडक्शन कम किए हैं और दूसरे कंट्री से ज़्यादा खरीद खरीद के खाए हैं, ठीक है, तो इसको कहा जाता है अनफेवरेबल, ठीक है। तो ये सब टर्म वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में दोनों का डिफरेंस डेफिनेशन पूछते रहते हैं। फिर आगे मूव करते हैं तो इंडिया का जो है ट्रेड रिलेशन है कई सारे मेजर ट्रेडिंग ब्लॉक्स के साथ, मेजर मेजर कंट्रीज़ के साथ। हम लोग किस, अ, कमोडिटी का एक्सपोर्ट करते हैं, देखिए जनरली हमारे कंट्री से जो जेम्स हो गए, jewellery, chemicals and related products, agriculture और एलाइड प्रोडक्ट्स, ये सब चीज़ का एक्सपोर्ट किया जाता है, समझे। और इंपोर्ट किस चीज़ का करवाते हैं, पेट्रोलियम, क्रूड प्रोडक्ट्स, ठीक है, gems, jewellery, chemicals, related products, फिर base metals, electronic items, machinery, agriculture, allied products, ये सब का हम लोग इंपोर्ट करवाते हैं, समझे। तो ये इसको भी आप प्रिपेयर करेंगे। और हाल फिलहाल में इंडिया सॉफ्टवेयर के मामले में काफ़ी स्ट्रांगली सामने आया हुआ है, ठीक है। India has emerged as a software giant at the international level and it is earning large foreign exchange through the export of inter, uh, information technology. जब भी हम कोई चीज़ बाहर एक्सपोर्ट करते हैं ना, तो दूसरा कंट्री हमें पेमेंट करेगा उसके लिए, तो वो पेमेंट को क्या बोलते हैं, फॉरेन एक्सचेंज। तो फॉरेन एक्सचेंज अर्न करने में काफ़ी हेल्प कर रहा है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो सेक्टर है वो, ठीक है। चलिए, तो इतना चीज़ आप प्रिपेयर कर लेंगे International trade के बारे में। अब मूव कर जाते हैं, ट्रेड का ही एक छोटा सा टॉपिक है Tourism as a trade, ठीक है। Tourism का मीनिंग सबको पता है। तो पिछले थ्री डिकेड्स में यानी पिछले थर्टी ईयर्स में Tourism इंडिया में काफ़ी ग्रो किया है। क्या क्या इंपॉर्टेंस है Tourism का देखिए, मोर देन फिफ्टीन मिलियन पीपल जो है वो डायरेक्टली इंगेज्ड है Tourism इंडस्ट्री में, तो इतना लोगों को यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट मिल रहा है। दूसरा, Tourism से नेशनल इंटीग्रेशन, कंट्री यूनाइट होता है, कंट्री का एकता को आगे बढ़ा, बढ़ावा मिलता है, ठीक है। फिर provides support to local handicrafts and cultural pursuits. जो मान लीजिए कोई आदमी बाहर से कोई फॉरेनर घूमने आया किसी जगह पे, तो उस जगह का कोई खास बात होगा, लोकल कोई क्राफ्ट होगा, हैंडीक्राफ्ट होगा, उसको बढ़ावा मिलता है, वो लोग इसको पसंद करते खरीद के ले जाते हैं, ठीक है। तो ये दूसरा एडवांटेज हो गया। तीसरा, it helps in the development of international understanding about our culture and heritage. जो कोई फॉरेनर हमारे कंट्री में घूमने के लिए आते हैं, काफ़ी चीज़ देख के जाते हैं और वो बाहर जाके अपने फ्रेंड्स को, फैमिलीज़ को बताते हैं। तो ऐसे इंटरनेशनल लेवल पे हमारा जो, अ, कल्चर है या फिर हेरिटेज है उसको लोग समझ पाते हैं, ठीक है।
फिर आगे देखिए, फिर लिख, लिख, लिखा है कि foreign tourist visit India for heritage tourism, eco tourism, adventure tourism, cultural tourism, medical tourism and business tourism. Foreigners India में क्यों विजिट करते हैं? तो अलग अलग रीजन से विजिट करते हैं, हेरिटेज जानने के लिए, इको टूरिज्म करने के लिए, या फिर एडवेंचर करने के लिए, या फिर कल्चर देखने के लिए, कोई इलाज कराने के लिए आ गया उसी बहाने घूम भी लिया तो इसको बोलते हैं मेडिकल Tourism, कोई बिजनेस करना आया घूम भी लिया बिजनेस Tourism. तो अलग अलग रीजन से जो फॉरेनर है वो विजिट करते हैं, ठीक है। चलिए, तो इतना ही चीज़ आपको प्रिपेयर करना है। तो वही बोला गया है कि काफ़ी पोटेंशियल है Tourism सेक्टर में, एफर्ट्स और डालने होंगे ताकि, अ, to promote different types of tourism for this upcoming industry, ठीक है। और कुछ यहाँ पे काम का है नहीं, जितना अंडरलाइन किया है उतना प्रिपेयर कर लीजिए, काफ़ी होगा यहाँ से। बस इसी के साथ ये चैप्टर एंड होता है। कुछ एम सी क्यूज़ हैं यहाँ पे, चलिए ट्राई करते हैं, आप ही आंसर दीजिएगा यहाँ पे। Which two of the following extreme locations are connected by east west corridor? बताइए ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर किसको किसको कनेक्ट करता है? उम्मीद करते हैं आपने इसका आंसर दे दिया होगा, और अगर आंसर नहीं दे पाए हैं तो अभी वापस उस पेज नंबर पे जाइए और खुद ही चेक करके आंसर दीजिए, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सिलचर और पोरबंदर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू ट्राई कीजिए। Which mode of transportation reduces transshipment losses and delays? ये तो आपको आना ही चाहिए। अगर आपने इसका आंसर पाइपलाइन दिया है तो आप बिल्कुल राइट है। नंबर थ्री बताइए, which one of the following states is not connected with the H V J pipeline? याद है हमने तीन पाइपलाइन नेटवर्क्स को पढ़ा था, तो तीसरा नंबर को एच वी जे बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो पाइपलाइन है वो किस स्टेट से होकर नहीं गुजरता है? तो गुजरात, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, ये सबसे होकर गुजरता है, महाराष्ट्र से नहीं गुजरता है। ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे एच वी जे का मतलब क्या है? तो एच फॉर आपका आ जाता है हजीरा, और वी से हो गया विजयपुर, और जे से क्या हो गया जगदीशपुर। हजीरा गुजरात में, विजयपुर मध्य प्रदेश में, और जगदीशपुर उत्तर प्रदेश में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर लिखा है कि which one of the following ports is the deepest landlocked and well protected port along the east coast? बताइए कौन सा है डीपेस्ट लैंडलॉक्ड और वेल प्रोटेक्टेड पोर्ट? तो ये हो जाएगा विशाखापट्टनम, ठीक है। चलिए फाइव ट्राई कीजिए। Which one of the following is the most important modes of transportation? Most important यानी प्रिंसिपल मोड, याद है प्रिंसिपल मोड किसको किसको कहा गया था? तो Railways को कहा गया था, ठीक है। Number six, which one of the following terms is use to describe trade between two or more countries? तो trade between two or more countries को क्या बोलते हैं? International trade या फिर फॉरेन ट्रेड, ठीक है। चलिए फिर आगे यहाँ पे ये कुछ शॉर्ट क्वेश्चंस और यहाँ पे लॉन्ग क्वेश्चंस दिया हुआ है, तो ये हम पहले ही चैप्टर में डिस्कस कर चुके हैं, तो जितना क्वेश्चन क्वेश्चंस हम चैप्टर में डिस्कस किए हैं उतना आप प्रिपेयर कर लीजिए, काफ़ी होगा इस चैप्टर से, ठीक है। चलिए यहाँ पे एक अच्छा सा क्वेश्चन दिख रहा है, northern terminal of the north south corridor. बताइए जो नॉर्थ साउथ कॉरिडोर था उसका जो नॉर्दर्न टर्मिनल था वो क्या था? श्रीनगर था, ठीक है, जम्मू कश्मीर में। और यहाँ पे क्या था? कन्याकुमारी। अगर साउदर्न टर्मिनल पूछते तो आंसर देते कन्याकुमारी, ठीक है।
फिर एक रिवराइन पोर्ट का नाम यहाँ पे पूछा गया है, तो क्या क्या हो जाएगा यहाँ पे बताइए, कोलकाता, ठीक है। Rail gauge with a track width of 1.676 metre, तो इसको हम लोग बोलते हैं ब्रॉड गॉज। मतलब यहाँ पे एक टेबल दिया गया था जो हम छोड़ दिए थे, ये रहा, यहाँ पे एक टेबल दिया गया था 7.1 इंडिया रेल रेलवे ट्रैक। तो तीन टाइप का गॉज होता है, ब्रॉड गॉज, मीटर गॉज और नैरो गॉज। ब्रॉड गॉज का जो लेंथ होता है वो इतना, मीटर गॉज नाम से समझ में आ रहा है एक मीटर, और नैरो गॉज इस रेंज के बीच में वेरी करता है। तो सबसे ज़्यादा जो ट्रेन रूट है वो ब्रॉड गॉज वाला ही है, जो नॉर्मल ट्रेन ट्रैक होता है वो, ठीक है। चलिए, तो वही यहाँ पे पूछा गया था कि कौन सा रेल गॉज का जो ट्रैक विड्थ है वो 1.676 मीटर है। मतलब ये जो रेलवे ट्रैक है, जो दो रेलवे ट्रैक के बीच का जो दूरी होता है ना, ये दूरी अगर 1.676 मीटर हुआ तो ये इसको क्या बोलेंगे, ब्रॉड गॉज बोलेंगे। अगर यही दूरी एक मीटर हुआ तो क्या बोलेंगे, मीटर गॉज बोलेंगे, समझे। चलिए, तो यही सब कुछ आपको प्रिपेयर करना है। एंड होता है ये चैप्टर, और वीडियो को एंड करने से पहले कुछ होमवर्क हम आपको देंगे, कुछ क्वेश्चन है एमसीक्यूज। ये देखिए, ये हो गया पहला, इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। ये हो गया दूसरा क्वेश्चन, इसको भी पढ़ के आप आंसर कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। ये हो गया तीसरा क्वेश्चन, ठीक है। ये तीन क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क रहेगा, इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिए। और वीडियो कैसा लगा ये भी ज़रूर कमेंट करके बताइए, और कोई डाउट अगर रह जाता है तो वो भी आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए फिर एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर एक लाइक कर दीजिएगा, फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिएगा, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा, ठीक है। एक बार आप प्लेलिस्ट सेक्शन देखिए, आपको मैथ, साइंस, SST, इंग्लिश इन सभी के वीडियोस काफ़ी डिटेल में आपको मिलेंगे, ठीक है, और आपको जरूर हेल्प भी मिलेगा। चलिए फिर एंड करते हैं, मिलते हैं बहुत जल्द किसी और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.